सो दोस्तों, आज हम लोग एक लव स्टोरी एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। एक ऐसी कहानी जिसे देखने के बाद आपको भी किसी से प्यार करने का मन ज़रूर करेगा। तो कहानी शुरू होती है सपोरो शहर से, जहां हम यूई को देखते हैं, जो कि एक टैक्सी ड्राइवर है। वो कहती है कि ज़िंदगी एक जिक्सॉ पजल की तरह है, अपनी सच्ची यादों से बुरे अनुभव तक सब कुछ किस्मत में लिखा होता है और न जाने मेरी ज़िंदगी कैसी होती अगर मैं उससे ना मिली होती। तो दोस्तों, ये पूरी कहानी दो टाइमलाइन में चलती है, एक तो 2022 में और दूसरी पास्ट में। अब यहाँ से कहानी पास में जाती है। हम यूई को देखते हैं जब वो स्कूल में थी। वो हमेशा से एक एयर होस्टेस बनना चाहती है, उसे आसमानों में उड़ना है, बस यही उसका एक सपना है। यहाँ से वो सीधा स्कूल पहुंचती है जहाँ वो अपनी बेस्ट फ्रेंड यूको से मिलती है और तभी उन दोनों को टीचर पकड़ लेते हैं उनकी ड्रेस को लेकर। और इसी बीच एंट्री होती है हमारे हीरो नामिकी की, जो बाइक लेकर सीधा स्कूल के अंदर घुस जाता है और टीचर उसके पीछे पड़ जाते हैं। और इसी बीच यूई पहली बार नामिकी को देखती है और उसे देखकर वो स्माइल करती है। अब अब कहानी प्रेजेंट में आती है जहां पर यूई एक टैक्सी ड्राइवर की जॉब करती है। तो हमें पता चलता है कि उसका कलीग उसे पसंद करता है, लेकिन उसे बोलने से बहुत शर्माता है। अब इसके बाद हम एक और नए कैरेक्टर को देखते हैं जिसका नाम है कोसाका, जो कि यूई का बेटा है। जी हाँ दोस्तों, उसकी शादी हो चुकी है और उसका बेटा उसके साथ नहीं रहता, वो अपने डैड के साथ रहता है। लेकिन उसका डैड नामिकी नहीं बल्कि कोई और है। अब इनकी शादी कैसी हुई और ये अलग क्यों रहता है, ये आपको आगे पता चलेगा। अगले सीन में हम प्रेजेंट वाले नामिकी को देखते हैं जो कि एक सिक्योरिटी एजेंसी में जॉब करता है। तभी उसका कलीग आकर उसे जगाता है और कहता है कि तुम्हें कहीं जाना था आज। अब नामिकी तुरंत ही उठकर वहां से भागने लगता है। वो टैक्सी में बैठ जाता है और उसके हाथ में एक फ्लावर को देखकर वो फिर से पास में चला जाता है, जहां हम देखते हैं कि यूई इसी फ्लावर के पेड़ के नीचे खड़ी हुई है क्योंकि ये उसे बहुत ही पसंद आता है, ये फ्लावर उसके बहुत ही फेवरेट है। अगले सीन में नामिकी स्कूल के टेरिस पर बैठा होता है कि तभी वहां पर यूई आती है और उसके साथ एक लड़का भी होता है जो उसे प्रपोज करने यहाँ लाया था, लेकिन यूई उसे सॉरी बोलकर वहां से निकल जाती है और ये देखकर नामिकी बहुत ही खुश होता है क्योंकि वो उसे बहुत पसंद करता है और नहीं चाहता कि कोई और उसके साथ जाए। अब स्कूल में सभी लड़के यूई को डेट करना चाहते हैं क्योंकि वो बहुत ही ब्यूटीफुल है। अब एक दिन एक बहुत ही फनी सीन होता है। नामिकी अपने बेस्ट फ्रेंड बॉन्जी के साथ एक एडल्ट डीवीडी खरीद रहा होता है कि जब वो लेकर उसे काउंटर पर पहुंचता है तो वहां पर यूई खड़ी होती है, जिसे देखकर नामिकी की बोलती बंद हो जाती है। लेकिन दोस्तों, यूई उसे जज नहीं करती, वो पूछती है कि तुम्हें ये डीवीडी कितने दिन के लिए चाहिए। अब कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है और यूई अपने एक कस्टमर को छोड़कर रिलैक्स कर रही होती है कि तभी वो अपने बेटे के बचपन की फोटोज देखने लगती है। उसे देखकर वो उसे बहुत ही मिस कर रही थी और फिर वापस ऑफिस आ जाती है, जहां उसका कलीग उसे वही फ्लावर देता है जो नामिकी ने लिए थे। एक्चुअल में दोस्तों, नामिकी अपनी गर्लफ्रेंड के पेरेंट्स से मिलने जा रहा था, लेकिन उन्होंने मिलने से मना कर दिया और वो फ्लावर्स वो उसी टैक्सी ड्राइवर को दे देता है जो यूई का कलीग होता है और शायद इसी को इत्तेफाक कहते हैं। उसे वो फ्लावर्स बहुत ही अच्छे लगते हैं और वो ले लेती है। अब अगले सीन में हम एक और नया कैरेक्टर को देखते हैं जिसका नाम होता है यूनी, जो कि नामिकी की बहन होती है। वो ना तो बोल सकती है और ना ही सुन सकती है, इसलिए नामिकी उसे साइन लैंग्वेज में बात करता है। हम यहाँ पर यूनी की बेटी को भी देखते हैं जो नामिकी से मिलने आई थी, अब वो उसे देखकर बहुत ही खुश होता है और इधर दोस्तों यूई एक स्टोर में जाती है कुछ गिफ्ट खरीदने के लिए, क्योंकि आज उसके बेटे का बर्थडे है, लेकिन वहाँ सभी चीज़ें बहुत ही महँगी होती है। उसे एक पेन बहुत ही पसंद आता है, लेकिन वो उसे देख कर वहाँ से चली जाती है। अब ये पेन इतनी खास क्यों है, ये आपको आगे पता चलेगा। वो अपने बेटे से महीने में एक बार मिलती है और आज वो दिन है। अब वो उसे देखकर बहुत ही खुश होती है और उसके लिए फेवरेट डिश बनाती है। लेकिन उसका बेटा जिसका नाम कोसाका है, वो अपने फ़ोन में लगा हुआ था। वो एक लड़की की रील्स देख रहा था जिसे वो बहुत अच्छी लगती। अब यूई को सिर्फ एक ही दिन मिलता है अपने बेटे से बात करने के लिए, इसलिए वो चाहती थी कि वो उसे पूरा दिन बात करे, लेकिन कुसाका उसी लड़की को देखने चला जाता है जिसकी वो रील देख रहा था। उसके जाने के बाद यूई फिर से अकेली होकर बैठ जाती है और उदास हो जाती है। वेल, कहानी आगे बढ़ती है और नामिकी अपनी बहन के साथ रेस्टोरेंट आया हुआ है उसे लंच कराने के लिए। अब यूनी उसके फ़ोन का पासवर्ड देख लेती है जो कि यूई की बर्थ डेट होती है। इसका मतलब वो अभी भी अपने पहले प्यार को भूल नहीं पाया है। अब यूनी कहती है कि उस बात को कई साल हो चुके हैं, तुम्हें अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए, और उसकी गर्लफ्रेंड के बारे में पूछती है। इधर यूई अकेले बैठकर अपने बेटे की बचपन की वीडियोस देखने लगती है, लेकिन तभी उसे याद आता है कि अब बहुत लेट हो चुका है और अभी तक उसका बेटा वापस नहीं आया है। तो दोस्तों यहाँ पर उसके बेटे का नाम है तजुरू। अब यहाँ यूई को टेंशन होने लगती है और वो उसे ढूँढने निकल जाती है, लेकिन उसे पता नहीं था कि तुजुरू कहाँ पर गया हुआ है। तभी उसे याद आता है कि वो एक लड़की की रील देख रहा था। अब वो अपने बेटे की आईडी से उस लड़की की आईडी निकाल लेती है और उसे पता चल जाता है कि वो किस जगह पर गया हुआ है। जो कि वो एक टैक्सी ड्राइवर थी, तो उस जगह को देखकर फौरन ही उसे पता चल जाता है कि वो कहाँ गया हुआ है। वो ड्राइवर को उसी जगह चलने को कहती है। इधर तुजुरू उदास होकर उसी जगह बैठा था जहां वो लड़की डांस करने आई थी। उसका नाम होता है यूता। वो किसी भी कीमत पर एक बार उससे मिलना चाहता था, लेकिन उसके आने से पहले ही वो यहाँ से चली गई। अब थोड़ी देर बाद वहाँ पर उसकी माँ उसे ढूंढते हुए पहुंच जाती है। अब जो कि वो एक माँ है इसलिए उसे पता चल जाता है कि वो ऊटा से प्यार करता है। अब वो उसे बर्थडे गिफ्ट भी देती है जो कि एक अमेजॉन गिफ्ट कार्ड होता है, और तुजुरू भी उसे एक सॉन्ग सुनाता है जो कि उसने बनाया था। एक्चुअल में दोस्तों वो हमेशा से एक म्यूजिक कंपोजर बनना चाहता था, लेकिन उसे कोई नहीं समझता है, सिर्फ उसकी माँ ही है जो उसे समझती है। और जब यूई उस गाने को सुनती है तो उसे बहुत पसंद आता है और उसे अपने बेटे पर बहुत प्राउड होता है। कहानी पास में पहुंचती है जहां नामी की फिर से छत पर बैठकर सिगरेट पी रहा है और तभी उसे यूई देखती है जो एक दोबारा एक लड़के के साथ यहाँ पर आई थी। वो भी उसे प्रपोज करने लाया था। अब वो लड़का यूई से पूछता है कि तुम्हारा फेवरेट फूड क्या है। अब वो उसका जवाब दे पाती कि इससे पहले वो शर्मा कर भाग जाता और ये देखकर नामी की हंसने लगता है और उसकी आवाज़ से यूई उसे देख लेती है। नामिकी कहता है कि तुम बहुत ही बुद्धू हो, वो तुम्हारा फेवरेट फूड पूछ रहा था, इसका मतलब कि वो तुम्हें पसंद करता है। तो यूई कहती है कि अच्छा तो फिर तुम्हारा फेवरेट फूड कौन सा है। फिर नामिकी कहता है कि नेपोलिटा। वो भी उसकी बात समझ नहीं पाता। अब घर आने पर वो ये बात अपनी बहन और अपने बेस्ट फ्रेंड बोंजी को बताता है। तो वो उसे कहते हैं कि तू सबसे बड़ा बेवकूफ़ है, यूई ने तुझसे वो सवाल इसलिए पूछा क्योंकि वो भी तुझे लाइक करती है। अब ये जानकर नामिकी फौरन ही यूई से मिलने के लिए निकल जाता है। इधर हम देखते हैं कि यूई अपनी मॉम के साथ घर जा रही होती है और आज शहर में बहुत ही बर्फ पड़ रही है। आज उसका बर्थडे भी है, तो उसकी मॉम उसके लिए केक लाती है जिसे काट कर दोनों कार में सेलिब्रेट करते हैं।
अब वो दोनों घर के लिए निकल जाते हैं, लेकिन तभी दोस्तों रास्ते में एक चमत्कार होता है। अब रास्ते में यूई को नामिकी दिख जाता है। वो फौरन कार को रुकवाती है और दौड़कर उसके पास जाती है और कहती है कि तुम इतनी बर्फ में पैदल कहाँ जा रहे हो। नामिकी उसे गले से लगा लेता और कहता है कि तुम्हारा फेवरेट फूड कौन सा है। अब यहाँ नामिकी उसे अपने दिल की बात कह देता है कि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ, क्या तुम मेरे साथ डेट पर चलोगी। अब ये सुनकर यूई बहुत ही खुश होती है और हंसने लगती है और कहती है कि मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ, हाँ सच में। और इसी बीच उन्हें यूई के मॉम देख लेती है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहती, वो बस एक वार्निंग देती है कि आधी रात से पहले घर आ जाना, नहीं तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। अब इसके बाद दोनों फिर से गले लग जाते हैं और इनकी लव स्टोरी शुरू हो जाती है। कहानी प्रेजेंट में आती है जहां पर नामिकी अपनी बहन को छोड़कर वापस घर जा रहा है और तभी उसे प्रेजेंट वाली यूई दिखती है। वो ड्राइवर से कहता है कि कार उधर ले चलो, लेकिन इससे पहले वो उसे मिल पाता कि वो उसकी आंखों के सामने से गायब हो जाती है। और इसी के साथ हमें यूई का वॉइस ओवर सुनाया जाता है। वो कहती है कि हर एक लम्हा हमारी लाइफ का कभी ना बदलने वाला टुकड़ा है, लेकिन सोचिए क्या हो अगर आपकी लाइफ का एक ज़रूरी टुकड़ा खो जाए। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं ख़त्म हो जाता है। और इसके बाद से एपिसोड टू की शुरुआत होती है। हम पास में देखते हैं जहां पर नामिकी और यूई की लव स्टोरी पूरे ज़ोरों पर है। नामिकी उसे कॉल करता है और अपने साथ घूमने को कहता है। अब यूई भी ये सुनकर बहुत खुश होती है और रेडी होने लगती है। अब इनकी लव स्टोरी देखकर यूई की माँ भी बहुत खुश होती है और उसे चिढ़ाने लगती है। वेल कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है और हम देखते हैं कि यूई भी रेडी हो रही है क्योंकि आज फिर से वो अपने बेटी से मिलने जा रही है। और तुजुरू ने इसके लिए उसका फेवरेट कलर का स्वेटर भेजा है जिसे पहनकर वो बहुत ही खुश होती है। इधर नामिकी जो कि सिक्योरिटी एजेंसी में काम करता है वो सभी टैक्सी कंपनीज को कॉल करके यूई के बारे में पूछने लगता है, क्योंकि पिछली बार उसने यूई को टैक्सी चलाते हुए देखा। वो चाहता है कि उसे कैसे भी करके यूई एक बार दोबारा दिख जाए या फिर वो उसे मिल जाए, लेकिन इससे कोई फ़ायदा नहीं होता। अब इसी बीच उसके ऑफिस के बाहर एक लड़की डांस करने लगती है। वो डेली आकर यहाँ डांस करती थी और ये जगह उसे बहुत पसंद होती है। अब नामिकी उसे देखने जाता है कि आखिर वो लड़की कौन है जो डेली यहाँ आ जाती है। एक्चुअल में दोस्तों ये लड़की कोई और नहीं बल्कि यूटा होती है। ये वही लड़की थी जिसे यूई का बेटा तुजुरू प्यार करता है और मिलना चाहता है। वेल नामिकी जैसे ही उसके पास जाता है वो लड़की वहाँ से भाग जाती है। अगले सीन में हम तुजुरू को अपने डैड के साथ डिनर करते हुए देखते हैं। उसके डैड एक सर्जन है और वो हमेशा से चाहते हैं कि उनका बेटा भी उन्हीं की तरह बने। उन्होंने अपने बेटे के लिए एक प्राइवेट ट्यूटर भी हायर किया है। उन्होंने अपने बेटे के लिए एक प्राइवेट ट्यूटर भी हायर किया हुआ है। लेकिन दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं कि तुजुरो को सर्जन बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, वो हमेशा से एक म्यूजिक कंपोजर बनना चाहता है। अब कहानी आगे बढ़ती है। नामिकी अपने ऑफिस में है, तभी उसका ध्यान उसके कलीग पर जाता है जो कि रेडियो की मदद से दूसरों को सुन सकता है। और ये देखकर नामिकी को एक आइडिया आता है कि इसकी मदद से वो यूई को ढूंढ सकता है, लेकिन इस पूरे शहर में 20 लाख लोग रहते हैं और इसमें इसे यूई को ढूंढ पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि प्यार में बहुत ताकत होती है और ये तो बहुत ही छोटी सी बात है। अब नामिकी अपने काम पर लग जाता है। वो पूरे दिन उसी रेडियो से चिपका रहता है ताकि एक बार वो यूई की आवाज़ सुन सके। इधर हमें यूई के बारे में और चीज़ें पता चलती है, जैसे कि वो अपने टैक्सी ड्राइविंग में बेस्ट है और सबसे ज़्यादा कस्टमर वही हैंडल करती है। वो सबसे ज़्यादा अपनी कंपनी का प्रॉफिट करवाती है।
अब कहानी यहाँ से फिर से पास में जाती है और नामिकी और यूई का प्यार शुरू होता है। अब वो दोनों एक बीच पर जाते हैं टाइम स्पेंड करने के लिए, जहाँ नामिकी उसे पूछता है कि तुम्हें पता है कि ऐसे लोगों को मिलने का चांस जिसमें कुछ भी कॉमन हो वो होता है दो लाख लोगों में से सिर्फ एक, और वो दोनों एक दूसरे को जाने इसका चांस होता है बीस लाख लोगों में से एक, और उन दोनों लोगों के पास आने का चांस होता है दो करोड़ में से सिर्फ एक, और बेस्ट फ्रेंड बनने का चांस होता है दो सौ करोड़ में से एक, और अगर बात हो जीवन साथी बनने की तो वो होता है 600 करोड़ लोगों में से सिर्फ एक। वाह, तो आप समझ गए होंगे कि नामिकी और यूई कितना ज़्यादा लकी है। नामिकी का इतना प्यार देखकर यूई बहुत खुश होती है। अब कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है और नामिकी रेडियो सुनते सुनते सो जाता है, लेकिन तभी उसे एक आवाज़ सुनाई देती है और ये सुनते ही वो समझ जाता है कि ये यूई है। वो तुरंत ही अपने कलीग को ये बात बताता है। इधर अगले सीन में हम यूई को देखते हैं जो अपने फ्रेंड और कलीग ओतारू से मिलती है, जो कि बहुत शरीफ टाइप का बंदा होता है और शर्मीला भी होता है। अब वो यूई को देखते ही अपनी बुराइयां करने लगता है कि मैं इतना अनलकी हूँ कि बारिश में आते ही मैं गिर गया और मेरा हाथ भी टूट गया, मेरा चश्मा भी टूट गया है, मुझे तुम्हें लंच पर ले जाना चाहिए था, लेकिन देखो बारिश होने लगी। लेकिन दोस्तों यूई एक समझदार लड़की है, वो समझती है उसे और उसके साथ लंच पर जाने के लिए हाँ कर देती है, क्योंकि उसे भी किसी की ज़रूरत है अपनी ज़िंदगी में। अब वो दोनों लंच पर जाते हैं, जहाँ पर उटारू से पूछता है कि तुम ये जॉब क्यों कर रही हो, लेकिन यूई उसे कुछ बताने से डरती है। तो उटारू कहता है कि मुझे लगता है कि कोई घटना जिसे तुम्हारे जीवन पर असर डाला है, किसी से ऐसी मुलाकात जिसने तुम्हें पूरी तरह से बदल दिया हो। लेकिन यूई यहाँ पर किस्मत जैसी चीज़ पर यकीन नहीं करती और तब उतारू कहता है कि तुमने टाइटैनिक तो देखी होगी, वो जैक था जो रोज़ के लिए सबसे खास बन गया था। लेकिन यूई उसे झूठ बोलती है कि मैंने टाइटैनिक फिल्म नहीं देखी है। अब अगले सीन में हम नामिकी को देखते हैं जो ऑफिस से घर आ चुका है और वहाँ हम पहली बार उसकी गर्लफ्रेंड को देखते हैं जो कि टाइटैनिक फिल्म देख रही होती है। अब ये देखकर नामिकी फिर से पास में चला जाता है, जहाँ वो और यूई दोनों फिल्म देखने गए हैं और वो फिल्म है टाइटैनिक। तो यहाँ यूई ये फिल्म पांचवी बार देखने आई है क्योंकि ये उसे बहुत पसंद है। अब फिल्म शुरू होती है और यहाँ पर उल्टा नामिकी फूट फूट कर रोने लगता है। अब फिल्म खत्म होने के बाद वो दोनों बाहर आते हैं तो वहीं टाइटैनिक का आइकॉनिक सीन ट्राई करते हैं जो जैक और रोज ने किया था और अपनी कहानी को यादगार बनाते हैं। अब एक दिन यूई छत पर बैठी होती है और तभी वहाँ नामिकी आता है। यूई अपना फेवरेट सॉन्ग सुन रही है जिसका नाम है फर्स्ट लव। यहाँ दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं और पहला किस करते हैं। तो यूई कहती है कि सीक्रेट की स्मेल आ रही है, तो नामिकी कहता है कि फ्लेवर कहना ज़्यादा अच्छा रहेगा। कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है जहां पर नामिकी अपने ऑफिस के बाहर एक लड़के को देखता है। ये कोई और नहीं बल्कि तुजुरो होता है जो कि यूई का बेटा था। तुजुरो यहाँ पर यूटा का इंतजार कर रहा था ताकि उसे एक बार मिल सके। अब दोस्तों यहाँ पर तुजुरो को देखकर नामिकी को अपना बचपन दिखता है, इसलिए वो उसके प्यार से मिलाने में उसकी मदद करता है। उसे कहता है कि आज वो नहीं आएगी, तुम्हें सैटरडे इवनिंग में आना चाहिए, जब मेरी शिफ्ट हो तभी आना। अब फाइनली सैटरडे आ जाता है और तुजुरो अपने डैड से छुप कर यूटा से मिलने जाता है और नामिकी उसे फाइनली यूटा के सामने ले जाकर खड़ा कर देता है, जिसे आज तक वो सिर्फ अपनी स्क्रीन में देख रहा था। उसे देखकर वो पूरी तरह से उसमें खो जाता है।
अब नामिकी उन दोनों की दोस्ती कराता है। यूटा को पता चलता है कि तुजुरू वही लड़का है जो सबसे पहले उसकी वीडियो लाइक और comment करता है। तो आप हमारी वीडियो लाइक और comment कब करेंगे, अभी करिए। और ये जानकर वो बहुत खुश होती है और यहाँ से एक और लव स्टोरी की शुरुआत होती है। अब रात में तुजुरो एक और सॉन्ग को कंपोज करता है और अपनी मॉम को भेजता है, जिस जिसे सुनकर वो बहुत खुश होती हैं और उसे ढेर सारे हर्ट भेजती हैं। अब अगले दिन वो और उसकी मॉम फिर से मिलते हैं, दोनों एक रेस्टोरेंट जाते हैं लंच करने के लिए और बातों बातों में यूई को पता चलता है कि तुजुरो को आज यूता से मिलने जाना है, लेकिन वो उसकी वजह से नहीं जा पा रहा है, इसलिए वो उसे झूठ बोलती है कि मुझे एक मूवी देखने जाना है, तुम जाओ यूटा से मिलने के लिए। अब महीने में सिर्फ एक दिन वो तुजुरू से मिलती है, लेकिन फिर भी उसने तुजुरू को भेज दिया, क्योंकि एक माँ ऐसी ही होती है, वो नहीं चाहती कि उसका बेटे का दिल टूटे। अब तुजुरू यूटा से मिलता है और उसे भी अपना बनाया हुआ सॉन्ग सुनाता है, जिसे सुनकर वो बहुत खुश होती है। कहानी आगे बढ़ती है। अब इंतजार करते हुए रात हो चुकी थी और तुजुरू वापस अपनी माँ के पास आ जाता है, लेकिन दोस्तों यहाँ उसके साथ कोई और भी था और वो था नामिकी। अब यहाँ पर नामिकी यूई को पहली नज़र में ही पहचान लेता है कि ये उसकी यूई है, लेकिन यूई नामिकी को पहचान नहीं पाती और यहाँ तुजुरू अपनी माँ को उससे इंट्रोड्यूस करवाता है। अब यूई उसका शुक्रिया करती है, लेकिन इतने सालों बाद वो यूई को देखकर बहुत कुछ कहना चाहता है, लेकिन कह नहीं पाता क्योंकि उसके लिए वो अनजान है। अब यूई को अपने से दूर जाता हुआ देखकर नामिकी की आंखों में आंसू आ जाता है। ऐसा लग रहा था कि उसका सारा अतीत उसके सामने आ गया हो और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। अब दोस्तों यूई नामिकी को क्यों पहचान नहीं पाई, ये हमें आगे पता चलेगा। तो कहानी पास से शुरू होती है मार्च 2001 से। हम देखते हैं कि यूई का स्कूल कंप्लीट हो चुका है और वो कॉलेज करने अब टोक्यो आई है, जहां एक छोटे से रूम में उसे रहना पड़ रहा है। और तभी उसे नामिकी का कॉल आता है। वो अपनी और उसकी फ़ोटो देखकर उसे मिस करती है। इधर नामिकी अपने सारे बाल काट लेता है क्योंकि वो अब आर्मी में ज्वाइन होने जा रहा है, जो कि उसकी मॉम का सपना था। और यहाँ आर्मी में लाइफ बहुत ही ज़्यादा टफ है। नामिकी के पास बहुत कम समय मिलता है यूई से बात करने के लिए, लेकिन वो फिर भी खुश है क्योंकि यूई उसके साथ है। और कई बार तो यूई से बात करने के चक्कर में वो लेट भी हो जाता है और उसे सज़ा भी मिलती है। अब दोनों एक दूसरे की यादों के सहारे खुश हैं। अब एक दिन वो इसी तरह से यूई से बात कर रहा होता है। यूई कहती है कि पिछली बार जब मैं कपड़े धोने आई थी तो मेरे अंडरगारमेंट चोरी हो गए थे, जो कि मेरे फेवरेट थे, इसलिए मैं इस बार यहीं बैठी हूँ। अब ये सुनकर नामिकी को बहुत गुस्सा आता है कि कोई ऐसा कैसे कर सकता है। वो गुस्से में फ़ोन काट देता है और रूम में आने पर उसका दोस्त उसे एक एडल्ट मैगजीन देता है, लेकिन वो गुस्से में उसे बाहर फेंक देता है। वेल अब अगले दिन यूई का कॉलेज का पहला दिन होता है, जहां उसे बहुत सारे नए लोग मिलते हैं। उसमें से कई उसके दोस्त भी बनते हैं। और एक दिन यूई की फ्रेंड उसे बताती है कि उसने यूई का नाम एक कॉन्टेस्ट में दिया है। अब यूई उसे बहुत मना करती है कि तुमने ऐसा क्यों किया, मैं पार्टिसिपेट नहीं करूंगी, लेकिन एट द एंड वो कर लेती है और उसकी किस्मत देखिए वो कॉन्टेस्ट जीत भी जाती है। अब इसी खुशी में उसके सभी दोस्त उसे पार्टी में ले जाते हैं, वो बहुत एंजॉय करते हैं। लेकिन यहाँ वो धीरे धीरे नामिकी से दूर होती जा रही थी। दूसरी तरफ नामिकी उसे कॉल करने की कोशिश करता है, उसे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वो पार्टी में होने की वजह से उसका कॉल नहीं उठाती।
अब इतनी मुश्किल से समय निकाल कर नामिकी ने उसे कॉल किया था, लेकिन उससे बात ना होने की वजह से वो बहुत ही सैड हो जाता है। अब इसी तरह से उनकी ज़िंदगी चलने लगती है, कभी उनकी बातें होती थी और कभी नहीं होती थी। अब कहानी प्रेजेंट में आती है जहाँ पर तुजुरू अपने क्लास में बैठा है और तभी वो देखता है कि यूटा ने उसकी फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली है। अब ये देखकर वो क्लास में खड़ा हो जाता है, जिससे टीचर उसे पूछ लेते हैं कि क्या हुआ। अब अगले सीन में वो यूटा से मिलने जाता है, जहाँ वो उसे अपने दोस्तों से मिलवाती है जो कि सिंगर होते हैं। वो उन्हें तुजूरू के टैलेंट के बारे में बताती है। उसके म्यूजिक को सुनकर सभी लोग बहुत ही इंप्रेस होते हैं। अब यहाँ से वो सीधा नामिकी के पास पहुंच जाता है और कहता है कि मैं सो नहीं पा रहा हूँ, यूटा सबसे बेस्ट लड़की है इस दुनिया में, मैं अपने आप को उसे रोक नहीं पा रहा हूँ उसे सोचने से, ये मुझे क्या हो रहा है, मैं क्या करूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा है। तो नामिकी कहता है कि वाह, यही तो साइन है पहले प्यार का, फर्स्ट लव का, तुम्हें प्यार हो गया बेटे। और ये ऐसे अचानक ही होता है और इससे कोई भी आज तक बच नहीं पाया। वेल, आपका पहला प्यार कौन था नीचे comment करके जरूर बताएगा। अब इसी के साथ नामिकी खुद सोचते हुए पास में चला जाता है जब उसकी ट्रेनिंग चल रही थी। वो रात में जाग कर ट्रेनिंग कर रहा था और जब उसे यूई की याद आती है तो वो उसकी और दोनों की फोटो देखकर खुश हो जाता है। कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है। नामिकी जाते जाते तुजुरू से पूछता है कि तुम्हारी माँ कैसी है, यानी कि यूई। और यहाँ उसे पता चलता है कि यूई का डिवोर्स हो चुका है और वो अकेले रहती है। इधर यूई अपने जॉब पर थी और तभी उसे रास्ते में यूटा दिखती है जो टैक्सी के लिए परेशान हो रही थी। फिर क्या था दोस्तों, वो सीधा उसके पास पहुंच जाती है और उसे बताती है कि मैं तुजुरू की मॉम हूँ, तुम यूटा हो ना। अब ये जानकर यूटा बहुत खुश होती है और उनकी दोस्ती हो जाती है। यूटा उसे बताती है कि वो इसराइल जा रही है, वो वो एक डांस ऑडिशन के लिए जा रही है और वहाँ चार दिन रुकेगी और अगर बात बन गई तो मेरा अगले साल का वर्ल्ड टूर पक्का है। अब जाते हुए नामिकी उसे पैसे नहीं लेती और कहती है कि जब तुम्हारी बात बन जाए तो पैसे लौटा देना। अब यूई उसे जाते हुए देखकर अपनी यादों में खो जाती है जब वो भी हायर स्टडीज़ के लिए कनाडा जाने वाली थी। उसने पासपोर्ट बनवा लिया था, सब कुछ अप्रूव हो गया था, लेकिन यह बात वो अभी नामिकी को नहीं बताती। अब नामिकी भी उसे एक गुड न्यूज़ देता है कि वो जल्दी उसे मिलने आने वाला है। ये सुनकर यूई बहुत ही खुश होती है और खुशी के मारे झूम उठती है। कहानी प्रेजेंट में आती है जहां यूई अपने वही पासपोर्ट को देख रही है, लेकिन उसमें कोई भी वीज़ा नहीं लगा है, यानी कि वो कनाडा नहीं जा पाई। अब ऐसा क्यों हुआ ये आपको आगे पता चलेगा। इधर तुजुरू एक बार फिर नामिकी से मिलता है लव एडवाइस लेने के लिए। वो उसे बताता है कि यूटा ने उसे डांस में इनवाइट किया है, क्या मैं जाऊं या फिर नहीं। लेकिन तभी उसका मॉम का टेक्स्ट आता है कि उनकी वॉशिंग मशीन खराब हो गई है। अब ये जानकर नामिकी फौरन भागते हुए यूई के पास जाता है, जहां वो देखता है कि यूई अकेले सो रही है। उसे देखकर वो उसमें ही खो जाता है और उसे बहुत ही प्यार से सोता हुआ देखने लगता है, जैसे उसकी कोई कीमती चीज़ खो गई हो और वो वापस मिल जाए। वो उसे नींद से नहीं जगाता बल्कि कई घंटों तक उसके उठने का इंतजार करता है और जैसे ही वो उठती है अपने सामने नामिकी को देखकर हैरान हो जाती है।
अब यूई उसे अपने घर ले जाती है जहां वो उसकी वॉशिंग मशीन ठीक करने लगता है और थोड़ी ही देर में वो सब कुछ ठीक कर देता है। वेल, प्यार में कुछ भी लोग कर सकते हैं, तो ये तो मशीन थी। अब जाने से पहले वो उसे डिनर के लिए पूछती है, तो यहाँ एक बहुत ही फनी सीन होता है। यहाँ यूई उसे पूछती है कि मिस्टर नामिकी आपका फेवरेट फूड क्या है, जो कि पहली बार उसने पूछा था। वो जवाब देता है नेपोरीता। अब वो दोनों डिनर करने लगते हैं, लेकिन तभी उसके प्लेन की आवाज़ सुनाई देती है। तो यूई उसे अपनी कहानी बताती है कि वो बचपन से ही एयर होस्टेस बनना चाहती है, इसलिए उसने एयरपोर्ट के पास ही घर लिया है ताकि उसकी आवाज़ सुनकर उसे सुकून मिल सके। वो जब भी उस प्लेन को उड़ते हुए देखती है उसे पूरे दिन की एनर्जी मिल जाती है। ये सब सुनकर नामिकी को बहुत बुरा लगता है कि यूई अपने सपने को पूरा नहीं कर पाई। अब कहानी पास में फिर से जाती है जहां पर नामिकी ट्रेनिंग से ब्रेक लेकर वापस आ गया है यूई से मिलने के लिए। वो यूई को देखकर उसे गले से लगा लेता है। अब इतनी दिनों बाद मिलकर दोनों बहुत खुश थे। यूई उसके बालों का मजाक भी बनाती है। अब यहाँ से वो सीधा एक रेस्टोरेंट जाते हैं, लेकिन तभी वहाँ पर यूई का एक फ्रेंड आ जाता है। अब वो दोनों यहाँ अकेले टाइम बिताना चाहते थे, लेकिन ये दोनों कबाब में हड्डी बनकर वहाँ आ गए थे, जो कि नामिकी को बिल्कुल पसंद नहीं आता। वो लड़का नामिकी का मजाक भी उड़ाने लगता है और कहता है कि तुम एक पायलट हो ना, लेकिन जापान को आर्मी की क्या ज़रूरत है, ये तो टैक्स पेयर के पैसों की बर्बादी है। तो नामिकी उसे सही से समझाता है कि हम आर्मी नहीं है, जब भी कोई आपदा या फिर कोई घटना होती है तो हम उसके लिए हैं, लेकिन मैं नहीं चाहता कि कभी कोई आपदा आए, हम रक्षा करने के लिए उड़ते हैं। लेकिन तभी वो लड़का कहता है कि आर्मी की वजह से हमारी जो फॉरेन कंट्रीज है उसके साथ हमारे रिश्ते खराब हो रहे हैं। तो नामिकी फिर से उसका मुंह बंद कर देता है और कहता है कि हमें लोगों को ऐसी सोच से भी बचाना है, हमारी ड्यूटी है। लेकिन अब उसका मूड खराब हो चुका था, इसलिए वो उठकर वहां से चला जाता है। लेकिन पीछे पीछे वो लड़का भी आ जाता है, जहां वो उसे यूई के खिलाफ और भड़काना चालू कर देता है कि तुम दोनों कितना दूर रहते हो, ऊपर से यूई कितनी क्यूट है, अगर कोई और उसे ले गया तो तुम क्या करोगे। और अब वो उसे ये भी बताता है कि अब तो वो अब्रॉड जाने वाली है, फिर तुम क्या करोगे। अब ये जानकर नामिकी के होश उड़ जाते हैं तो वो गुस्से में जाने लगता है, लेकिन तभी उनकी लड़ाई हो जाती है और यहाँ नामिकी एक ही पल में उसे ढेर कर देता है, वो आर्मी में जो है। तभी वहां पर यूई आ जाती है और उन दोनों को छुड़ाती है। अब नामिकी गुस्से में वहां से जाने लगता है तो यूई उसके पीछे पीछे भागती है उसे रोकने के लिए। वो, वो उसे पूछता है कि तुम फॉरेन जा रही हो पढ़ने के लिए, ये बात तुमने मुझसे क्यों छुपाई, मुझे ये बात उस घटिया आदमी से पता चल रही है, तुमने ऐसा क्यों किया। तो यूई कहती है कि मैं तो बस तुमसे मिलकर ये तुम्हें बताना चाहती थी। अब नामिकी इन सब चीज़ों से बहुत ही गुस्सा हो गया था, इसलिए वहां से चला जाता है। लेकिन फिर उसे एहसास होता है कि उसे यूई से ऐसी बात नहीं करना चाहिए था। वो यूई को कॉल लगाता है, लेकिन दोस्तों अब बहुत ही देर हो चुकी है। वो देखता है कि यूई रोड पर पड़ी हुई है, उसका एक्सीडेंट हो गया है। वो भागते हुए उसके पास जाता है, उसे जगाने की कोशिश करता है, लेकिन यूई नहीं उठती। वो उसे लेकर हॉस्पिटल जाता है, जहां उसकी मॉम उसे बहुत सुनाती है कि तुम तो यूई के साथ थे ना, तो ऐसा कैसे हो गया। अब नामिकी को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि वो यूई को छोड़कर कैसे गया। यूई का ट्रीटमेंट होना शुरू होता है और एक बहुत ही शॉकिंग बात पता चलती है। डॉक्टर बताते हैं कि उसके सर में चोट लगी है जिसकी वजह से उसकी याददाश्त जा चुकी है, लेकिन पूरी नहीं, वो जब से नामिकी से मिली थी वो सब कुछ भूल चुकी है। मतलब कि नामिकी कौन है उसे याद नहीं होगा, सिर्फ उसे अपनी मॉम की याद है। और उसकी याददाश्त वापस आने में कई महीने या फिर कई साल भी लग सकते हैं, ये हम नहीं बता सकते। अब नामिकी उससे मिलने जाता है, लेकिन यूई उसे पहचान ही नहीं पाती वो कौन है। वो उसे भूल चुकी थी जो उसे सबसे ज़्यादा प्यार करता था। और इसी समय यूई की मॉम आती है और उसे रूम से बाहर ले जाती हैं। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। आज से एपिसोड फोर की शुरुआत होती है। हम यूई का बचपन देखते हैं जहां पर शहर में बहुत बर्फ पड़ रही है और यूई के घर में लगे एक मैप को देखती है जिसमें स्विट्जरलैंड को मार्क करती है। जैसे कि मैं बताया कि यूई बचपन से ही ट्रैवल करना चाहती है और वो दुनिया के हर कोने में जाना चाहती है। यूई अब बड़ी हो चुकी है और उसके डैड का लेटर उसे मिलता है जिसमें लिखा था कि मुश्किलें बढ़ें तो आसमान की तरफ देखो, मैंने तुम्हारा नाम अंतरिक्ष में भेजा है जो सफ़र कर रहा है। हमें न्यूज़ से पता चलता है कि आज जापान में पहली बार एस्ट्रोनॉट को मार्स पर भेजा जा रहा है, जिसे देखकर यूई बहुत ही एक्साइटेड हो जाती है। अब कहानी प्रेजेंट में आती है और हम यूई को देखते हैं जो एक पॉपुलर रेस्टोरेंट में जाती है नामिकी का फेवरेट नापोलिता खाने। अब वो उसे खाते हुए नामिकी को मैसेज करती है और कहती है कि तुमने इससे बेहतर नापोलिता नहीं खाया होगा। नामिकी कहता है कि हाँ ये तो परफेक्ट लग रहा है। तो यहाँ इन दोनों की दोस्ती होना शुरू हो गई थी दोस्तों। अब यूई उसे यहाँ की डिश एक बार ट्राई करने के लिए कहती है। अगले दिन हम उसे अपने बॉस के साथ देखते हैं जो उसके दोस्त जैसे हैं। वहाँ वो अपने दिल की बात उन्हें बताती है और कहती है कि आजकल जब भी मैं अकेली होती हूँ मुझे एक लड़के का ख्याल आता है बार बार। तो उसके दोस्त कहते हैं कि लगता है कि तुम उसे पसंद करती हो, प्यार तो नहीं हो गया तुम्हें उससे? यूई कहती है कि अच्छा ऐसा है क्या, लेकिन मैं एक मैरिड हूँ और जिसका डिवोर्स भी हो चुका और एक बेटा भी है, क्या मुझे फिर से प्यार हो सकता है? और तभी वहाँ उसका कलीग आ जाता है जो यूई को पसंद करता था और उनकी बात अधूरी रह जाती है। अब कहानी पास में जाती है जहाँ नामिकी अब टूट चुका है, उसे समझ नहीं आ रहा है कि वो क्या करे, कैसे यूई की याददाश्त वापस लाए। वो उसे बात करने की कोशिश भी करता है लेकिन उसका नंबर बन जा रहा था। और यहाँ हमें एक और बात पता चलती है कि यूई की मॉम ने उसे बोला है कि वो यूई से कुछ समय के लिए दूर रहे क्योंकि वो उसका ख्याल नहीं रख पाएगा। अब सारी चीज़ें सोचकर नामिकी खुद को ही दोषी मानने लगता है कि वो धीरे धीरे उदास और अकेला रहने लगता है और फैसला करता है कि वो यूई को लेटर भेजेगा, शायद उसका लेटर पढ़कर यूई को कुछ याद आ जाए। इधर यूई से मिलने उसकी बेस्ट फ्रेंड आती है लेकिन यूई उसे भी भूल चुकी है। वो दोनों काफ़ी सारा टाइम स्पेंड करते हैं और काफ़ी मस्ती करते हैं, लेकिन यूई को बहुत ही अजीब लगता है क्योंकि उसे कुछ याद ही नहीं था। अब जाते टाइम उसकी फ्रेंड नामिकी के बारे में उसे पूछती है कि क्या तुम उसे बात करती हो। यूई पूछती है कि कौन नामिकी, और घर आने पर वो स्कूल की फोटोज़ देखती है और उन्हें देखकर वो इमोशनल हो जाती है। अब कहानी आगे बढ़ती है और यूई डॉक्टर के पास जाती है तो डॉक्टर उसे पूछते हैं कि क्या तुम्हारी यादें वापस आ रही है, तो यूई कहती है कि नहीं। अब वो डॉक्टर के पास लगे कैलेंडर को देखती है और पूछती है कि मई का महीना चल रहा है ना, तो डॉक्टर कहते हैं कि हाँ, लेकिन कैलेंडर जून का लगा हुआ था क्योंकि वो अगले महीने का पेज लगा कर रखते हैं। अब यूं यहाँ से घर आती है और अपनी मॉम से पूरा दिन उसी डॉक्टर के बारे में बातें करती रहती है कि उनकी हॉबिट के बारे में वो कैसे बातें करते हैं, कैसे बोलते हैं। अब उसकी सारी बातें सुनकर उसकी मॉम कहती है कि जब से तुम आई हो उसी डॉक्टर के बारे में बात करती जा रही हो, तुम्हें कहीं प्यार तो नहीं हो गया है।
आगे हम उन्हीं लेटर्स को देखते हैं जो नामिकी ने यूई के लिए भेजे थे, लेकिन वो सारे लेटर यूई की मॉम छुपा कर रख देती हैं क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसकी बुरी यादें वापस आए। उन्हें ये भी लगता है कि नामिकी यूई के लिए सही लड़का नहीं है। अब कहानी प्रेजेंट में आती है, यूई एक क्यू में खड़ी है और तभी वो नामिकी को कॉल लगाती है और कहती है कि अगर तुम्हें टाइम मिला तो आसमान में साउथ की तरफ देखना, क्योंकि आज मार्स काफ़ी पास आने वाला है और ऐसा पंद्रह सालों में एक बार होता है। इसी के साथ हम नामिकी को भी देखते हैं उसी एडवर्टीजमेंट को देखते हुए। उसे देखकर वो पास में चला जाता है जहां पंद्रह साल पहले आज का ही दिन था। वो यूई के लिए लेटर लिख रहा था और वो लिखता है कि यूई, मैं तुम्हें बहुत मिस करता हूँ। जब भी मैं किसी तारे को पास में चमकता हुआ देखता हूँ तो ऐसा लगता है कि तुम मेरे पास। अब यहाँ नामिकी अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर वो अपनी पहली फ्लाइट उड़ाने वाला है। उसका ये पहला कदम है फाइटर पायलट बनने की तरफ। वो बहुत ही एक्साइटेड होता है। इधर यूई की लव स्टोरी आगे बढ़ रही थी उसी डॉक्टर के साथ। डॉक्टर उसे प्रपोज करता है और तीन रिंग भेजता है कि तुम्हें जो भी पसंद आए उसे पहन लेना। यहाँ यूई की माँ बहुत ही खुश थी क्योंकि इतनी दिनों बाद यूई के चेहरे पर उसने स्माइल देखी थी। इधर नामिकी दोस्तों फाइनली फ्लाइट उड़ाने जा रहा था। वो कहता है कि यूई यूई मैं तुम्हें फिर से देखना चाहता हूँ, अगर सही सलामत लौटा तो मैं तुमसे मिलने ज़रूर आऊँगा। और आखिरकार वो पायलट बन जाता है और वादे के मुताबिक वो यूई से मिलने आता है। लेकिन घर पर उसे यूई नहीं बल्कि उसकी मॉम मिलती है और कहती हैं कि यूई घर पर नहीं है। तो नामिकी कहता है कि ठीक है, मैं थोड़ी देर इंतज़ार कर लूँ। लेकिन अब दोस्तों यूई की मॉम उसे रोक कर उसके सारे लेटर उसे वापस कर देती हैं जो कि इतने प्यार से उसने लिखे थे। तो यूई की मॉम कहती है कि मैं नहीं चाहती कि यूई को सब झेलना पड़े जो मैंने झेला है। उसने अपने लिए एक अच्छा साथी ढूंढ लिया है और वो माँ भी बनने वाली है, उसकी शादी होने वाली है, वो लड़का अमीर भी है। अब यहाँ वो उसी डॉक्टर के बारे में बात कर रही थी और कहती है कि अच्छा होगा कि तुम उसे भूल जाओ। और ये सुनकर दोस्तों नामिकी पूरी तरह से टूट जाता है, उसकी आंखों में आंसू दिखने लगते हैं। जिस लेटर को उसने इतने प्यार से लिखा था वो सारे जला देता है और इसी के साथ जल जाता है उसका पहला प्यार। दूसरी तरफ यूई एक बस में बैठी है और अल्ट्रासाउंड में अपने बच्चे को देखती है और बहुत ही खुश हो जाती है। लेकिन तभी उसे न्यूज़ से पता चलता है कि जापान में जो मार्स मिशन था वो फेल हो चुका है। और इसी के साथ कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है, जहां पर दोस्तों पास में यूई और नामिकी अलग हो गए थे, लेकिन वहीं प्रेजेंट में फिर से दोनों करीब आ रहे हैं। दोनों एक दूसरे से फोन पर बात कर रहे होते हैं कि बात करते करते नामिकी यूई के सामने आ जाता है, जिसे देखकर वो पूरी तरह से शॉक हो जाती है। अब यहाँ यूई मार्स को देख रही थी, लेकिन नामिकी उसे ही देखा जा रहा था जिसे वो हमेशा से चाहता है। वो दोनों खूब सारी बातें करते हैं और यूई उससे पूछती है कि क्या तुमने नाजोमी के बारे में सुना है, 1998 में लॉन्च होने वाला पहला मार्स ऑर्बिटर। मुझे उस समय लगता था कि नाजोमी दुनिया को बदल देगा, लेकिन मिशन नाकामयाब रहा और अब वो स्पेस में कहीं घूम रहा होगा, मेरे नाम भी उसके साथ घूम रहा होगा, लेकिन उसका अब कोई मकसद नहीं है। नामिकी कहता है कि ऐसा नहीं है, उसका एक मकसद है। अब वो उसकी मॉम के बारे में उसे पूछता है तो नामिकी कहती है कि वो बिल्कुल ठीक है। और अब दोस्तों समय आ जाता है फिर से दोनों के अलग होने का। नामिकी उसके लिए एक टैक्सी रोकता है, लेकिन यूई जाने से मना कर देती है और कहती है कि मुझे बहुत तेज़ प्यास लगी है। तो यूई अपना फेवरेट जूस निकालने जाती है, लेकिन तभी वहाँ पर नामिकी आ जाता है और उसका फेवरेट जूस निकाल कर उसे दे देता है, क्योंकि उसे पहले से ही पता होता है कि उसे क्या चाहिए। वो कहता है कि तुम्हें यही चाहिए ना, और ये सुनकर वो हंसने लगती है और दोनों एक दूसरे की आंखों में ही खो जाते हैं। तभी पीछे से आवाज़ आती है नामी की। ये आवाज़ थी नामिकी की गर्लफ्रेंड की। इन दोनों को साथ देकर वो क्या बोलेगी, इसी सस्पेंस के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। एपिसोड फाइव की शुरुआत होती है तो कहानी पास में जाती है। ये वो समय है जब यूई का एक्सीडेंट नहीं हुआ था, उसे सब कुछ याद है। नामिकी अपने रूम में और तैयार हो रहा है क्योंकि आज उसे मिलने यूई आ रही है और ये सब उसकी बहन देख रही थी। नामिकी कहता है कि आज के दिन कोई भी मेरे रूम में नहीं आएगा, मुझे प्राइवेसी चाहिए। लेकिन यहाँ हम एक चीज़ नोटिस करते हैं कि यूई के आने से नामिकी की बहन यूनी उसे ऐसा लगता है कि जैसे उसका भाई उससे दूर जा रहा है, और यही बात बॉन्जी भी कहता है। तो गुस्से में यूनी उसे एक लात मारती है। दोस्तों बॉन्जी की एक आदत है, जब भी उसे कोई लात मारता है वो कहता है आई लाइक इट. अब कहानी आगे बढ़ती है और सभी लोग एक साथ डिनर कर रहे होते हैं और एक दूसरे से बात में बिजी होते हैं, लेकिन यूनी बोल नहीं सकती। वो साइन लैंग्वेज में सॉसेस मांगती है, लेकिन कोई उसकी तरफ ध्यान नहीं देता। लेकिन तभी यूई उसे देख लेती है और समझ जाती है कि वो क्या कह रही है और वो भी साइन लैंग्वेज में बात करने लगती है। अब ये देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं कि उसे साइन लैंग्वेज कैसे आती है। यूई बताती है कि मैंने यूनी से बात करने के लिए साइन लैंग्वेज सीखी है। अब ये सुनकर नामिकी बहुत खुश होता है। यहाँ यूनी समझ जाती है कि यूई दिल की बहुत ही अच्छी है और यहाँ पर उन दोनों की दोस्ती हो जाती है। उन्हें देखकर नामिकी के चेहरे पर भी स्माइल आ जाती है। अब कहानी प्रेजेंट में आती है जहाँ पर नामिकी की गर्लफ्रेंड ने यूई और नामिकी को एक साथ देख लिया था और वो समझ जाती है कि ये यूई है नामिकी का पहला प्यार, लेकिन वो कुछ नहीं कहती। अब नामिकी उन दोनों का इंट्रोडक्शन करवाता है और तभी यूई वहां से चली जाती है। वो बहुत ही अजीब तरीके से रिएक्ट करती है। कहानी आगे बढ़ती है और यहाँ सुनेमी जो कि नामिकी की गर्लफ्रेंड है उसे डर लगता है कि कहीं नामिकी उससे दूर ना चला जाए। अब अगले दिन नामिकी उसे कल रात वाली बात के बारे में समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वो अपने पेरेंट्स से उसे मिलने के लिए कहती है और वो बस जल्दी से नामिकी से शादी करना चाहती है और उसे खोना नहीं चाहती है। वेल आगे नामिकी को ऑफिस में पता चलता है कि फोर्टीन फ्लोर पर एक चोरी हुई है और अब उन्हें और ध्यान देना है। और इसी पल उसका कलीग उससे पायलट के बारे में पूछता है कि वो पायलट कैसे बना। अब ये सुनते ही वो पास में चला जाता है जब वो पूरी तरह से पायलट बन चुका था, लेकिन फाइटर पायलट छोड़कर वो ट्रांसपोर्ट डिवीजन में चला जाता है और शायद इसकी वजह यूई है। अब वो प्लेन लेके उड़ जाता है और वहाँ से लौटने पर अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने जाता है, जहाँ पर एक लड़की के साथ इंटीमेट भी होता है। तभी वो लड़की पूछती है कि तुम पायलट क्यों बनना चाहते थे। कहानी फिर से पास में जाती है जब नामिकी स्कूल में था, जहाँ उसे फॉर्म भरना था जिसमें क्वेश्चन है कि फ्यूचर करियर में वो क्या चूज़ करना चाहता है। अब ये देखकर वो कंफ्यूज हो जाता है, इसलिए घर वालों से पूछता है कि आपको मुझ में क्या खूबी दिखती है। तो कोई कहता है कि तुम स्ट्रांग हो, तुम्हारे आई साइट बहुत ही अच्छी है। और तभी उसकी मॉम कहती है कि मैं हमेशा से चाहती थी कि तुम एसडीएफ में जाओ। अब नामिकी और कंफ्यूज हो जाता है, वो एक पोस्टर लगा देता है और रोज़ खुद से पूछता है कि मुझे पायलट बनना है या नहीं। अब एक दिन वो यूई के साथ होता है, तभी उसे कुछ फाइटर प्लेन दिखते हैं। उन्हें देखकर यूई कहती है कि वाह कितना कूल है ना।
और इसी पल नामिकी फैसला कर लेता है कि वो फाइटर पायलट ही बनेगा। अब वो अपने पेपर में लिख देता है कि मैं फाइटर पायलट बनना चाहता हूँ क्योंकि ये बहुत ही कूल है। अगले सीन में हम तुजुरू को देखते हैं जो यूटा का कॉन्सर्ट देखने गया था। वो उसे प्रपोज करने का सोचता है, लेकिन तभी उसे यूटा किसी और के साथ दिखती है और ये उसका बॉयफ्रेंड था जिसे देखकर बेचारे का दिल टूट जाता है। इधर जब से यूई को पता चला है कि नामिकी की गर्लफ्रेंड है, वो भी सैड रहने लग गई है। वेल अगले सीन में हम नामिकी की बहन यूनी को देखते हैं जो अपनी बेटी के साथ एक मॉल में आई हुई है, जहां उसकी बेटी अपने फेवरेट मॉडल से मिलती है और उसे हाथ भी मिलाया होता है, जिससे वो बहुत ही खुश होती है और कहती है कि उनके हाथ बहुत ही सॉफ्ट है। अब ये सुनकर यूनी कहती है कि मुझे लगता है कि तुम्हारे डैड के हाथ गंदे हैं, लेकिन वो ज़्यादा कूल है। और उसकी बेटी भी समझ जाती है कि फादर से बड़े हीरो कोई नहीं होता। इसी के साथ कहानी पास में जाती है जहां यूनी घर पर है और तभी उसके पास बॉन्जी आता है और कहता है कि मुझे ना एकदम कूल बना दो, मुझे एक इंपॉर्टेंट काम करने के लिए जाना है। अब वो उसके बाल बनाने लगती है, लेकिन तभी बॉन्जी उसे साइन लैंग्वेज में प्रपोज करता है और ऐसा कहता है कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी। अब ये सुनकर यूनी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और इसी चक्कर में उसका पूरे बाल भी कट जाते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि यूनी ने अपने बेस्ट फ्रेंड बॉन्जी से ही शादी कर ली। अब उनकी शादी का दिन आ जाता है जिसमें सभी लोग बहुत ही खुश होते हैं। तभी नामिकी आता है जो बॉन्जी के बालों का मजाक भी उड़ाता है। अब दोनों की शादी कंप्लीट होती है और नामिकी अपनी प्यारी बहन के लिए एक स्पीच देता है और कहता है कि आप सभी के आने का बहुत ही शुक्रिया है और सभी लोगों को एक सच बताता है कि यूनी की सुनने और बोलने की शक्ति उसकी वजह से गई है। वो कहता है कि जब मैं बच्चा था तो सोचता था कि बड़ा होकर अल्ट्रामैन बनूंगा, लेकिन रियलिटी में मैं बहुत ही बुजदिल इंसान हूँ। मेरी छोटी सी बहन मेरी आंखों के सामने डूब रही थी, मैं वहीं खड़ा था, लेकिन मैं उसे बचा नहीं सका। मुझे बहुत ही स्ट्रांग बनना था क्योंकि मैंने यूनी को मुसीबतों से लड़ते हुए देखा और मैं शायद दुनिया को ना बचा सकूं, लेकिन मैं वो इंसान बनना चाहता हूं जो अपनों को बचा सके। और इसके बाद वो कहता है कि चलिए दुनिया की सबसे अच्छी मेरी छोटी बहन की खुशियों का जश्न मनाते हैं। ये सुनकर यूनी रोने लगती है और उसे गले से लगा लेती है। कहानी प्रेजेंट में आती है। अब यूई की टैक्सी में एक आदमी चढ़ा था और वो सीधा नामिकी के ऑफिस के बाहर उतरता है, लेकिन उसका फ़ोन छूट जाता है और यूई उसके पीछे पीछे जाती है। एक्चुअल में दोस्तों ये आदमी ऑफिस से कुछ डेटा चुराने आया था और तभी नामिकी उसे देख लेता है और उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे भागता है। और इधर यूई भी ऑफिस में आ चुकी थी, तभी वो आदमी यूई को सीढ़ियों से धक्का दे देता है, लेकिन इससे पहले कि वो नीचे गिरे नामिकी उसे पकड़ लेता है और वो खुद नीचे गिर जाता है। लेकिन इस हादसे में उसे बहुत चोट आती है और उसकी पहली सर्जरी हुई थी और फिर वही चोट लग जाती है। अब हॉस्पिटल में यूई उसका हाथ पकड़कर बैठी थी, वो उसे छोड़कर कहीं नहीं जाती जब तक उसे होश नहीं आता। थोड़ी देर में ही उसे होश आ जाता है तो वो कहता है कि मुझे कुछ नहीं होगा, अभी तो नेपोलिटन खाना बाकी है जहां तुमने बताया था। और ये सुनकर यूई रोने लगती है क्योंकि उसकी वजह से ही नामिकी की ये हालत थी। तभी वहां पर उसकी बहन यूनी आ जाती है और उसे बहुत डांटती है कि तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखते।
पर इसी बीच वो यूई को देख लेती है और उसे पहचान जाती है। वो पूछती है कि क्या तुम्हें मैं याद हूँ? नामिकी उसे रोकता है और कहता है कि मैं बाद में तुम्हें इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन तभी एक चमत्कार होता है दोस्तों। यूई उससे साइन लैंग्वेज में पूछती है कि क्या ये तुम्हारी फैमिली है। अब यहाँ नामिकी सोच में पड़ जाता है। भले ही दोस्तों उसकी याददाश्त चली गई थी, लेकिन कुछ चीज़ें उसे अभी भी याद थी। वो पूछता है कि तुम्हें साइन लैंग्वेज कैसे आती है, तो यूई के पास इसका कोई भी जवाब नहीं होता। और इसी के साथ कहानी पास में जाती है। ये वही दिन था जब यूई और यूनी दोनों आपस में बातें कर रहे होते हैं। तो यूई कहती है कि मैं भी चाहती हूँ मेरी एक फैमिली हो, एक घर हो और हम सभी साथ बैठकर खाना खाएं। तो नामिकी की बहन भी उसे एक सीक्रेट बताती है कि नामिकी ऐसे दिखाता है लेकिन सच में वो अभी भी एक बच्चा, और कहती है कि तुम्हें पता है नामिकी ने पूरे बीस हज़ार येन खर्च कर दिए पॉर्न डीवीडी खरीदने के लिए। और तभी नामिकी ये सुन लेता है, वो अपनी बहन से कहता है कि तुम्हारे पेट में कोई बात रहती या नहीं। और इसी पल वहाँ बॉन्जी आ जाता और कहता है कि मेरे बीस हज़ार येन कब वापस दोगे, और दोनों मस्ती में लड़ने लगते हैं। और इसी खुशी के मोमेंट के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। इसके बाद से एपिसोड सिक्स की शुरुआत होती है। हम तुजुरू के बचपन को देखते हैं जो कि यूई का बेटा है। वो दोनों अपनी ज़िंदगी में बहुत ही खुश हैं और तभी वहाँ पर डॉक्टर आते हैं जिसे यूई की शादी हुई है। यूई का पूरा परिवार देखने में बहुत ही खुश और कंप्लीट लग रहा है। कहानी प्रेजेंट में आती है जहाँ नामिकी की तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन वो फिर भी ऑफिस में आया है क्योंकि वो घर पर बोर हो रहा था। उसका कलीग उसे पूछता है कि जब तुम गिरे थे तो तुम्हारे साथ वाली लड़की रो रही थी, वो तुम्हारा पहला प्यार है ना, तुम उसे सच क्यों नहीं बता देते? लेकिन नामिकी उसका कोई भी जवाब नहीं देता। अब कहानी आगे बढ़ती है और नामिकी से मिलने यूई आई और कहती है कि आज से मैं तुम्हारी पर्सनल ड्राइवर रहूंगी। नामिकी कहता है कि नहीं, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो यूई कहती है कि लगता है कि तुम मुझे सही से समझते नहीं हो। देखो, मैं अपनी कंपनी की सबसे ज़्यादा पैसे कमाने वाली ड्राइवर हूँ और सबसे बेस्ट भी हूँ। मुझे पता चला है कि डॉक्टर ने तुम्हें चलने से मना किया है, इसलिए जब तक तुम ठीक नहीं हो जाते मैं तुम्हारे साथ रहूँगी। तुमने अपनी जान खतरे में डालकर मुझे बचाया है, इसलिए मुझे तुम्हारे लिए कुछ करने दो। तो उसकी बातें सुनकर नामिकी भी मान जाता। अब नामिकी आज अपनी गर्लफ्रेंड के पेरेंट्स से मिलने जा रहा है, तो उसका फ़ोन चार्ज नहीं होता, तो यूई के पास चार्जर होता है, वो उसे चार्जर दे देती है। अब वो जो चीज़ें उससे मांगता है वो सारी चीज़ें उसके पास होती है, उसकी कार में अवेलेबल होती है। तो नामिकी ये देखकर हंसने लगता है। यूई कहती है कि मैं हमेशा से सारा सामान लेकर तैयार रहती हूँ। अब वो उसे उसकी गर्लफ्रेंड के पास छोड़ देती है, लेकिन दिल से उसे भी बुरा लग रहा था क्योंकि कहीं ना कहीं वो नामिकी के साथ टाइम बिताना चाहती है, उसे पसंद करने लगी है। अब कहानी पास में जाती है जहाँ नामिकी और यूई दोनों यूटोरो घूमने जाने वाले हैं, लेकिन तभी नामिकी की वजह से वो लेट हो जाते हैं और बस छूट जाती है। यह हम देखते हैं कि कुछ आदतें कभी नहीं बदलती। तो यूई को बचपन से ही आदत थी सारे सामानों को अपने साथ लेकर चलने की, और आज भी वो अपना सारा सामान अपने साथ लेकर चल रही है, जैसे कि कंपास, टॉर्च और बहुत सारी चीज़ें। और तभी नामिकी उसके लिए दूसरा प्लान बनाता है। वो फ्लाइट से यूटोरो जाएंगे जहां यूई के डैड रहते हैं और वहां वो उनसे मिल भी लेगी। अब दोनों एयरपोर्ट पहुंच जाते हैं और बहुत ही एक्साइटेड होते हैं वहां जाने के लिए। यूई अपनी पुरानी यादों के बारे में बताती है कि जब वो छोटी थी तब अपने डैड के पास बहुत जाती थी। अब वो उसे अपने ड्रीम के बारे में भी बताती है कि वो हमेशा से फ्लाइट अटेंडेंट बनना चाहती है। नामिकी उसे हौसला देता है कि वो एक दिन ज़रूर अपने सपने को पूरा करेगी।
कहानी फिर से पास में जाती है जब तुजुरू छोटा था। तो यहाँ पर हम यूई की मदर इन लॉ को देखते हैं, जिनकी बातों से पता चलता है कि यूई को वो कुछ खास पसंद नहीं करती, इसलिए सभी दोस्तों के सामने उसे शर्मिंदा करती रहती हैं। वो नहीं चाहती थी कि उनके बेटे की शादी उससे हो। उसी रात यूई को एक और बात पता चलती है कि उसके हस्बैंड का किसी और लड़की के साथ अफेयर चल रहा है और उनके कपड़ों में उसे किसी की इयरिंग मिलती है, उनकी शर्ट पर भी किसी की लिपस्टिक के निशान थे। अब ये जानकर वो और ज़्यादा टूट जाती है और तुजुरू को गले लगाकर रोने लगती है। इधर प्रेजेंट में यूई नामिकी को मैसेज करती है कि कल मैं तुम्हें फिर से लेने आऊँगी और उसे कहती है कि मुझे हॉस्पिटल से पता चला कि तुम पहले पायलट थे। अच्छा मुझे बताओ कि प्लेन उड़ाने में कैसा फील होता है। नामिकी बताता है कि जब हम हवा में होते हैं तो हमें धुंध और बादल दिखते हैं, साथ में हवा और धूप भी। जब हम अपने पांचों सेंसेस का इस्तेमाल करते हैं तो हमें लाजवाब नज़ारा देखने को मिलता है, जैसे दुनिया हमारा स्वागत कर रही हो। ये सारी बातें यूई सुन रही थी और उसे फील करने लगती है। इधर पास में फाइनली यूई यूटोरो पहुंच जाती है अपने डैड के पास। उसके डैड पूछते हैं कि तुम्हारा दोस्त कहाँ है, तो वो बताती है कि उसे ईल फिश नहीं खानी थी, इसलिए वो कहीं और चला गया है। अब इनकी बातों से हमें पता चलता है कि उसके डैड उसे बहुत प्यार करते हैं और उसकी फिक्र भी करते हैं। उसने स्कूल कंप्लीट करने पर उसे एक गिफ्ट भी देते हैं। गिफ्ट में एक फाउंटेन पेन होती है। अब उसके डैड एक शायर किस्म के इंसान थे, इसलिए वो चाहते थे कि यूई इस पेन से कुछ अनमोल लिखे जिसे पूरी ज़िंदगी इस्तेमाल हो। अब यूई इस पेन से सबसे पहला शब्द लिखती है नामिकी का नाम, क्योंकि वो उसके लिए सबसे अनमोल है। अब ये देखकर उसके डैड समझ जाते हैं कि वो नामिकी से कितना प्यार करती है। जाते टाइम वो नामिकी से मिलते भी हैं और मज़े लेते हुए कहते हैं कि अच्छा तो तुम हो नामिकी, तो ये बताओ कि यूई में तुम्हें क्या अच्छा लगता है। वो कहता है कि यूई की हर चीज़ बहुत अच्छी है और चाहे कुछ भी हो जाए कोई मेरा मन बदल नहीं सकता है, यहाँ तक कि उसके डैड भी नहीं। और उसके लिए मैं ज़िंदगी में एक अच्छा इंसान बनना चाहता हूँ और उसे हमेशा खुश रखना चाहता हूँ। यूई के डैड को भी वो पसंद आता है और दोनों उन्हें अलविदा कह के वहाँ से चले जाते हैं। अब घर आते टाइम यूई अपने डैड के बारे में कुछ और बातें बताती है। वो भले ही अच्छे इंसान हैं लेकिन वो बहुत ही बड़े झूठे हैं। वो कहती है कि जब मैं पैदा होने वाली थी तो उन्होंने किसी और को प्रेग्नेंट कर दिया था और उन्हें वापस पाने के लिए मेरी मॉम ने मुझे जन्म दिया, लेकिन उन्होंने फिर भी हमें छोड़ दिया और हमसे दूर चले गए। वो हमेशा वादे करते हैं कि हम मिलेंगे, हम कल मिलेंगे, हम परसों मिलेंगे, लेकिन वो हमेशा से झूठ बोलते रहते थे। और जब मैं उनकी दूसरी बेटी को देखती थी तो हमारी सारी उम्मीदें और ज़्यादा टूट जाती थी और उन्होंने हमें अकेला छोड़ दिया हमेशा के लिए। ये सब बताते हुए वो रोने लगती है और नामिकी उसे गले से लगा लेता है और कहता है कि वो हमेशा उसके साथ रहेगा, चाहे कोई रहे या ना रहे। अब जब वो दोनों वापस घर आते हैं तो वहाँ उनका इंतज़ार यूई की मॉम कर रही थी और नामिकी उन्हें सच बता देता है कि वो यूई के डैड से मिलने गई थी।
अब ये जानकर वो बहुत ही गुस्सा होती हैं और कहती हैं कि तुमने मुझसे वादा किया था, लेकिन मेरा भरोसा तुमने क्यों तोड़ा। तो यहाँ दोस्तों वो नहीं चाहती थी कि यूई अपने डैड से मिले, जिन्होंने उन्हें अकेला छोड़ दिया था और बेसहारा रहने पर मजबूर कर दिया था। अब नामिकी अपने इस काम के लिए उनसे कई बार माफी मांगता है। कहानी प्रेजेंट में आती है जहाँ यूई नामिकी को छोड़ने घर आई है। अब वो बताता है कि कल मेरा रिहैब में आखिरी दिन है, फिर हम मिल नहीं पाएंगे, लेकिन कल मैं कहीं जाना चाहता हूँ, क्या तुम मेरे साथ चलोगी? तो यूई भी चलने के लिए हाँ कर देती है। अब अगले दिन वो उसे माउंट टागू ले जाता है और रास्ते में पूछता है कि क्या तुम पहले वहाँ पर गई हो, तो वो कहती है कि नहीं। तभी वो भी नामिकी से पूछती है कि आप बचपन में हाई स्कूल में कैसे स्टूडेंट थे। तो नामिकी कहता है कि मैं स्कूल में बहुत ही मज़े करता था, मेरे स्कूल में एक लड़की थी जिसे सभी लड़के पसंद करते थे। तो यूई पूछती है कि क्या वो तुम्हें मिली? तो कहता है कि हाँ बिल्कुल मुझे मिली और उसे मैंने बिंदास पूछा था कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, क्या तुम भी मुझसे प्यार करती हो? अब वो दोनों अपनी बातों को याद करके हंसने लगते हैं। उसी ट्रेल में उसे एक टीनेजर कपल भी दिखते हैं जिसे देखकर वो अपने बचपन में चला जाता है, जब वो और यूई यहाँ पर पहले भी आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, तभी उसने पूछा था कि तुम यहाँ पर पहले आई हो या फिर नहीं। अब वो दोनों एक पहाड़ पर जाते हैं जहाँ का नज़ारा देखकर यूई की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो उसे वही सच बताती है जो नामिकी जानता है। वो कहती है कि मैं अतीत को भुला चुकी हूँ, मैं चाहती हूँ कि मैं उसके बारे में और ना सोचूं और ना ही अपने भविष्य के बारे में। मैंने सब कुछ छोड़ दिया है, सुजुरू के साथ बिताए वो पल और अपनी लाइफ का वो हिस्सा जिसमें कुछ हासिल नहीं कर पाई। अब मुझे भविष्य से कुछ नहीं चाहिए क्योंकि खोखली उम्मीदें दुख देती हैं। और तभी अनाउंसमेंट होती है कि लास्ट ट्रेन जाने वाली है, अगर आप जाना चाहते हैं तो जल्दी करिए। अब इसी आखिरी मोमेंट में नामिकी यूई को अपने पास खींचता और उसे किस कर लेता है। इसी किस के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। इसके बाद से ही एपिसोड सेवन की शुरुआत होती है। ये हम यूई को टैक्सी में कल के बारे में ही सोचते हुए देखते हैं जब नामिकी ने उसे किस किया था और इसी चक्कर में उसका एक स्टॉप मिस हो जाता और पैसेंजर उसे बहुत सुनाते। थोड़ी देर बाद उसके पास नामिकी का मैसेज भी आता है जो उसे कल के लिए सॉरी कहता है और यूई भी उसे माफ़ कर देती है। इधर नामिकी की गर्लफ्रेंड अभी भी सोच में है कि कहीं नामिकी उसे छोड़ ना दे। अब नामिकी उसे बार बार उस रात वाली बात के बारे में बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसे इग्नोर करे जा रही थी। कहानी पास में जाती है जहाँ हमें पता चलता है कि जापान में अपने सैनिकों को इराक भेज रही है जंग के लिए और इसमें नामिकी भी जाने वाला है। उसका परिवार उसे मिलने आया और सभी लोग बहुत ही इमोशनल है। उसकी बहन यूनी सबसे ज़्यादा। वो कहती है कि क्या वहाँ जाना ज़रूरी है, तो नामिकी उसे समझाता है कि हमारा देश हमारे परिवार की तरह है और उसे बचाना मेरा फ़र्ज़ है। अब सभी को वो अलविदा बोलकर निकल जाता है और इसी टाइमलाइन में हम यूई को भी देखते हैं जो मार्केट से वापस घर आई है और तभी उसकी मदर इन लॉ कहती है कि जल्दी हम एक पार्टी ऑर्गेनाइज करवाने वाले हैं हॉस्पिटल खोलने की खुशी में। तो यूई कहती है कि मेरी मॉम भी बहुत खुश है आने के लिए, लेकिन उसकी मदर इन लॉ कहती है कि उन्हें परेशान करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ बहुत बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, इसलिए अपनी मॉम को मना कर देना। और कहती हैं कि वो शराब पीकर सबको बहुत शर्मिंदा करती हैं।
अब वो उसकी मॉम की इंसल्ट कर रही थी, लेकिन यूई का हस्बैंड कुछ भी नहीं बोलता है। और ये देखकर यूई को बहुत ही बुरा लगता है। वो अपनी मॉम इन लॉ का जवाब देती है और कहती है कि बचपन से लेकर आज तक स्कूल में, यूनिवर्सिटी में मैंने हर जगह बहुत मेहनत करी है, क्योंकि हमेशा से मुझे अपनी मॉम जैसा नहीं बनना था। मेरी मॉम एक अनपढ़ मजदूर हैं, उन्होंने कभी महंगे चिकन और ऑर्गेनिक सॉस नहीं खाए हैं, क्योंकि 25 सालों तक दिन के 12 घंटे वो एक लोकल फैक्ट्री में काम करती हैं और मुझे अकेले उन्होंने पाला है। हम कभी अमीर नहीं थे, लेकिन जब भी उन्हें सैलरी मिलती थी तब मेरे लिए वो कपड़े खरीदती थी और खुद पुराने कपड़े पहनती थी। और आपने उनकी बेइज्जती करी है जिसके लिए मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूंगी। और वो घर छोड़कर चली जाती है। वो वापस अपनी मॉम के पास आती है और कहती है कि मैं अब डिवोर्स ले रही हूँ। ये जानकर उसकी मॉम को बहुत बुरा लगता है। वो उसे मनाने की कोशिश करती है, लेकिन यूई ने अब अपना मन बना लिया है। लेकिन दोस्तों आगे क्या क्या मुसीबतें आने वाली है उसे इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं है। उसके पास अब कोई जॉब नहीं है, इसलिए वो एक आइसक्रीम बनाने वाली फैक्ट्री में जॉब करने लगती है। अब यहाँ उसे ज़रा भी टाइम नहीं मिलता कि वो तुजुरू के साथ वक्त बिता सके। पैसे कमाने के लिए वो दो दो जॉब कर रही थी और ये देखकर उसकी माँ कहती है कि ऐसे तो तुम्हारी सेहत खराब हो जाएगी, तुम वापस क्यों नहीं चली जाती। लेकिन वो वापस नहीं जाने वाली है। वो सुबह क्लीनिंग जॉब करती है एयरपोर्ट पर और रात में फैक्ट्री में, और कभी-कभी उसे तुजुरू से मिलने का मौका मिलता है। अब उसका हस्बैंड उसे मिलने आता और कहता है कि तुम्हें वापस आ जाना चाहिए। उसे रिक्वेस्ट भी करता है, लेकिन वो किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है। और इसी तरह से एक दिन हैलोवीन का फेस्टिवल आता है। उसकी फ्रेंड कुछ ड्रेसेस ले रही होती है जिसके साथ वो भी ट्राई करती है, लेकिन उसी रात उसे पता चलता है कि आइसक्रीम फैक्ट्री वाली जॉब से उसे निकाल दिया गया है। अब वो मैनेजर से बहुत रिक्वेस्ट करती है कि उसे इस जॉब की बहुत ज़रूरत है, लेकिन उसका कहना था कि ये ऊपर से ऑर्डर आया है और इस बात को जानकर वो पूरी तरह से टूट जाती है। अगर उसके पास कोई जॉब नहीं होगी तो वो तुजुरू को अपने पास रख नहीं पाएगी, उसे वापस अपने हस्बैंड के घर भेजना होगा। अब नेक्स्ट डे तुजुरू का बर्थडे होता है और यही सब सोचकर उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। और उसी रात वो तुजुरू की कस्टडी चेंज करने का ऑर्डर पर साइन करती है और वही पेन यूज़ करती है जो कि उसके डैड ने उसे गिफ्ट किया था। उसे साइन करते ही उसकी आंसू की बूंदें उस पर गिर जाती है और हमें एहसास होता है कि वो क्या खोने जा रही है। नेक्स्ट डे उसका हस्बैंड तुजुरू को लेने आता है और वो एक बार फिर यूई की तरफ देखता है कि शायद वो उसके साथ वापस चल ले, लेकिन वो कोई जवाब नहीं देती और तब वो तुजुरू को लेकर उसे दूर जाने लगता है। अपनी माँ से अलग होकर तुजुरू रोने लगता है, लेकिन उसके डैड उसे ज़बरदस्ती ले जाते हैं। तभी यूई उसके कार के पीछे पीछे भागती है। वो बस अपने बच्चे को अपने पास रखना चाहती थी और यही छोटी सी ख्वाहिश थी, लेकिन आज उसकी ये ख्वाहिश उसे दूर होती जा रही है और वो वहीं बैठकर रोने लगती है। और यहाँ हम एक माँ के असली दर्द को देखते हैं जो आपको रुला देगा। इसी टाइमलाइन में हम नामिकी को भी देखते हैं जो वापस अपने घर जा रहा है और उसकी बहन का भेजा वो उसे एक लेटर मिलता है जिससे पता चलता है कि वो माँ बन गई है। इधर यूई जब जॉब से घर आती है तो उसकी मॉम उसकी बचपन की फ़ोटोज़ देख रही थी और कहती हैं कि सब कुछ कितना अच्छा था ना, लेकिन ये सब क्यों हो गया, पता नहीं ऊपर वाले ने मेरी किस्मत इतनी बेकार क्यों लिखी है। तब यूई कहती है कि किस्मत जैसा कुछ नहीं होता और वहाँ से चली जाती है।
अगले सीन में यूई को एयरपोर्ट पर हम देखते हैं उसी ड्रेस में जो उसने हैलोवीन के लिए ली थी, और वो ड्रेस होती है कैबिन क्रू की। उसे पहनकर वो जब एयरपोर्ट पर निकलती है तो सभी लोग उसे एयर होस्टेस समझते हैं। इसी दौरान उसे एक छोटी सी बच्ची दिखती है जो खो गई थी। तो यूई उससे बात करने की कोशिश करती है और कहती है कि चलो हम दोनों तुम्हारी मम्मी को ढूंढते हैं। लेकिन तभी नामिकी भी एयरपोर्ट से बाहर आता और वो यूई को देख लेता है। वो इसके पीछे पीछे जाता है उसे बात करने के लिए, लेकिन तब तक यूई वहां से जा चुकी थी। और यहाँ नामिकी को लगता है कि वो एक एयर होस्टेस है, लेकिन सच्चाई कुछ और ही थी। अब यूई फिर से अपनी पुरानी जॉब पर आती है जो उसने करने का बिल्कुल भी मन नहीं था, लेकिन मजबूरी सब कुछ करा देती है। कहानी आगे बढ़ती है और ये वो समय है जब नामिकी इराक की जंग से वापस आ चुका है और उसे एक साइकियाट्रिस्ट के पास भेजा गया है। ये डॉक्टर कोई और नहीं बल्कि नामिकी की प्रेजेंट की गर्लफ्रेंड है। वो डॉक्टर से कहता है कि देखिए मुझे यहाँ ऑर्डर से भेजा गया है, लेकिन मुझे कोई स्ट्रेस या फिर टेंशन नहीं है। और यहाँ हमें पता चलता है कि इराक के बाद नामिकी सीरिया गया था, जहाँ कुछ हमले हुए और वो जंग उसके दिमाग पर गहरा असर डाल देती है। उसे एक साइकियाट्रिस्ट के पास भेजा गया है, लेकिन वो डॉक्टर से बात करने को राज़ी नहीं है। तो डॉक्टर भी चुपचाप होकर बैठ जाती है और कहती है कि जब तक आप बात नहीं करेंगे हमारा सेशन चलता रहेगा और आपको डेली आना होगा। अब वो दोनों चुपचाप थोड़ी देर तक बैठे रहते हैं, लेकिन तभी वहाँ पर डॉक्टर के पास रखा पैरट कुछ बोलने लगता है। तो नामिकी समझ जाता है कि उसे ठंड लग रही है क्योंकि उसके पास भी एक पैरट था। और यहाँ उसकी और डॉक्टर के बीच में दोस्ती हो जाती है। वो जाते जाते उसे पूछता है कि क्या हम किसी की खोई हुई याददाश्त वापस ला सकते हैं। तो डॉक्टर कहती है कि हाँ, ऐसा मुमकिन है, अगर उस पेशेंट के पांचों सेंसेस को एक्टिव कर दिया जाए तो ऐसा पॉसिबल हो सकता है, जैसे कि टेस्ट, साउंड, स्मेल, टच और लाइट। और उसे पोस्ट नॉर्सल के बारे में बताती है, जैसे कि उसका एक हीरो एक चाय को टेस्ट करता है और अचानक से उसकी यादें वापस आ जाती है। और इसी को हम बॉडी मेमोरीज कहते हैं, मतलब कि बॉडी की मेमोरीज से यूई की याददाश्त वापस आ सकती है। और इसी सस्पेंस के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। कहानी पाँच से शुरू होती है जहां यूई और नामिकी पहली डेट पर आते हैं। तो यहाँ यूई नामिकी को एक कहानी बताती है कि जब भी सर्दियाँ आती है, गिलहरियाँ खाने का सामान कई जगह छुपाने लगती हैं जिसे वो उन्हें बाद में खा सकें, लेकिन बाद में वो उन्हें खुद ही भूल जाती हैं और इसी वजह से कई जगह नए पेड़ उग जाते हैं। और इसी के साथ कहानी थोड़ा फॉरवर्ड होती है। ये वो समय है जब यूई का डिवोर्स हुआ है। यूई की मॉम न्यूज़ में देखती हैं कि कई जगहों पर बर्फ पड़ने वाली है, इसलिए वो यूई को वार्निंग देती हैं। लेकिन यूई को तो जॉब पर जाना है चाहे कुछ भी हो जाए। और इसी समय हम नामिकी को भी देखते हैं जो ऑफिस से अपने घर के लिए जा रहा है, लेकिन तभी एक बहुत ही तेज भूकंप आता है और पूरा शहर हिल जाता है। और कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है। यहाँ नामिकी की गर्लफ्रेंड अपनी शादी की पूरी तैयारी में लगी हुई है, जो वेडिंग ड्रेस ट्राई कर रही है और नामिकी से पूछती भी है कि वो कैसी लग रही है, लेकिन कहीं ना कहीं उसे इस बात का दुख भी है कि वो नामिकी को खो ना दे। यही सब सोचते हुए वो अपने अतीत में जाती है जहाँ वो नामिकी की डॉक्टर थी। उसके और नामिकी के बीच बहुत अच्छी दोस्ती हो चुकी है और अब नामिकी का तनाव भी कम हो चुका है। और वो जाने से पहले एक बार उसे डिनर के लिए पूछता है और डॉक्टर जिसका नाम सुनेमी है वो भी मान जाती है। जिसके बाद दोनों डिनर करते हैं और साथ में वक्त बिताते हैं। धीरे धीरे एक दूसरे के करीब भी आ जाते हैं। कहानी वहीं आ जाती है जहाँ से शुरू हुई थी।
शहर में तेज भूकंप आया और नामिकी एयरपोर्ट पर है। तभी उसे अपनी गर्लफ्रेंड सुनेमी का ख्याल आता है। वो भागते हुए उसके पास जाता है जो अकेली सहमी हुई रूम में बैठी है, क्योंकि सुनेमी को अंधेरे से बहुत डर लगता है। और यहाँ पूरे शहर की लाइट जा चुकी है। नामिकी उसे गले से लगा लेता है और वादा करता है कि वो उसे छोड़कर कभी नहीं जाएगा। और तभी लाइट वापस आ जाती है। अब शहर में भूकंप की वजह से कई जगहों पर बहुत तबाही आ चुकी थी, इसलिए नामिकी को अपनी ड्यूटी पर जाना होता है। इधर यूई अपने बेटे से मिलने आई है और तभी तुजुरू कहता है कि मॉम, मुझे कुछ पैसे मिलेंगे। वो डोनेशन देना चाहता था जिन्होंने अपने घर भूकंप में गंवा दिए थे। कहानी आगे बढ़ती है और हम देखते हैं कि अब यूई और उसकी मॉम की नाराज़गी भी दूर हो चुकी है। वो दोनों बहुत खुश हैं और एक दूसरे से अपनी सारी बातें कह डालते हैं। अब यूई ने फैसला किया है कि वो टोक्यो शिफ्ट हो जाएगी और वहाँ नई जॉब करेगी। उसे एक टैक्सी ड्राइवर की जॉब भी मिल गई है और उसका वही कलीग आज उसे टैक्सी चलाना सिखा रहा है। वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ रही है। इधर नामिकी और सुनेमी अपनी ज़िंदगी में खुश है। आज वो पहली बार सुनेमी को अपने गांव लेकर आया है। यहाँ हम उसकी बहन यूनी और उसके बेस्ट फ्रेंड बॉन्जो को देखते हैं। बॉन्जो नामिकी से पूछता है कि तू शादी कब कर रहा है, तो वो कहता है कि हाँ जल्दी, लेकिन हम जानते हैं कि अभी भी वो अपने पहले प्यार को भूल नहीं पाया है। इधर यूनी और सुनेमी में दोस्ती हो जाती है। वो उसे नामिकी और यूई के पास्ट के बारे में बताती है कि कैसे यूई का एक्सीडेंट हो गया था और वो और नामिकी अलग हो गए। ये सब जानकर सुनेमी थोड़ा सैड हो जाती है, लेकिन वो खुश भी थी कि अब नामिकी उसे पसंद करता और वो शादी करने वाले हैं। वो उसके स्कूल एल्बम भी देखती है जिसमें उसे यूई की पिक्चर्स देखने को मिलती है। अब कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है और हम देखते हैं कि यूई का कलीग उसे बीच रोड पर प्रपोज कर रहा है और उसे डेट पर चलने के लिए बोलता है, लेकिन यूई उसे सॉरी कहती है और बताती है कि वो किसी और को पसंद करती है और वो है नामिकी। वो उसे ये भी बताती है कि उसकी ज़िंदगी में पहले से कोई और है। अब ये सुनकर उसका कलीग दोबारा उसे प्रपोज करता है तो यूई उसे उठाती है और समझाती है कि प्यार ज़बरदस्ती नहीं किया जाता। जब हम अपनी ज़िंदगी में किसी को पसंद करने लगते हैं तो ज़िंदगी और ज़्यादा अच्छी लगने लगती है। ये कमाल की बात है ना, चाहे वो कहीं भी हो, चाहे किसी के साथ भी हो, उसे फ़र्क नहीं पड़ता। बस एहसास ही काफ़ी है, चाहे हमें वो प्यार मिले या फिर ना मिले। ये बोलकर वो जाने लगती है, लेकिन उसका दोस्त उसे आखिरी बार रोकता और कहता है कि मुझे लगता है कि किस्मत होती है। एक दिन इस बेकार सी जगह पर एक खास लड़की आई थी, जैसे कि आसमान से उतरी हुई परी, और उसकी वजह से मेरा काम पर आने का मन कहने लगा था। वो तुम ही थी यूई। और जब मैं विदेश में बिजनेस करूंगा तो मैं अपने लिए एक बहुत ही खूबसूरत वाइफ ढूंढूंगा। ये बोलते हुए वो इमोशनल हो जाता और कहता है कि यूई, जब भी तुम अकेला फील करो, तुम्हें किसी की ज़रूरत हो, तुम्हें किसी से बात करने की ज़रूरत हो, तो मुझे ज़रूर याद करना। मैं हमेशा तुम्हारे सपोर्ट के लिए खड़ा रहूँगा। और ये सब सुनकर यूई भी रोने लगती है। और अगले सीन में हम तुजुरू को देखते हैं जो नामिकी से मिलने आया है। वो उसे यूटा के बारे में बताता है कि उसका एक बॉयफ्रेंड है और वो मुझसे हर तरह से बेहतर है। मैं उसे भूल चुका हूँ और बस मुझे अपने पेरेंट्स के सपने को पूरा करना है। तो दोस्तों यहाँ पर वो खुद को समझाने की, खुद को दिल की तसल्ली देने के लिए सारी बातें बोल रहा होता है, लेकिन नामिकी जानता है कि वो यूटा को भूल नहीं पाएगा।
वो उसे एक बात समझाता है कि हर प्लेन को we one speed तक पहुंचना होता है उड़ने के लिए, उससे पहले वो टेक ऑफ कैंसिल कर सकता है, लेकिन एक बार वो स्पीड तक पहुंच गया तो फिर वो वापस नहीं जा सकता। और यही नियम ज़िंदगी पर भी अप्लाई होता है। और क्या तुम हवा के झोंके से डर गए हो या फिर उस हवा के साथ बहना चाहते हो? अब तुम्हें फैसला करना है। तुजुरु क्या फैसला करेगा ये हमें आगे पता चलेगा। कहानी आगे बढ़ती है और नामिकी अपने घर आता है, जहां उसकी गर्लफ्रेंड उसकी और नामिकी की पुरानी फोटोज देख रही होती है। उसके आते ही वो उससे एक सवाल करती है कि इमेजिन करो कि तुम एक शिकारी हो और जंगल में तुम्हारे दोस्त ने गलती से तुम्हें गोली मार दिया है। उसी समय एक भालू तुम्हें खाने के लिए तुम्हारे सामने खड़ा है, तो तुम अपने आखिरी समय में किसे देखना चाहोगे? अब नामिकी उसे सॉरी कहता है और बोलता है कि वो शख्स तुम नहीं हो। और ये सुनते ही सुनेमी इमोशनल हो जाती है और कहती है कि जाओ, जिसे तुम प्यार करते हो उसके पास जाओ। लेकिन उसके जाते ही वो रोने लगती है और अपने पैरट से पूछती है कि मैंने ठीक किया ना। इधर हम बाहर नामिकी को भी देखते हैं जिसे बहुत ही बुरा लग रहा था। उसने सुनेमी का दिल तोड़ दिया था और ये सोचकर वो रोने लगता है। कहानी आगे बढ़ती है और नामिकी ऑफिस में और तभी उसे यूई का मैसेज आता है जो उसे अपने साथ लंच पर चलने के लिए कहती है। तो फाइनली इन दोनों की लव स्टोरी आगे बढ़ रही है। अब अगले दिन यूई रेस्टोरेंट में बैठी हुई है और नामिकी का इंतजार कर रही है। अब नामिकी वहां पहुंच जाता है और उसे बाहर से बहुत ही गौर से देखता है और कॉल लगाता है और कहता है कि यूई मुझे माफ़ कर देना, मैं आज तुमसे मिलने नहीं आ पाऊंगा। यूई कहती है कि कोई बात नहीं, तुम सॉरी मत कहो, हम कभी और मिल लेंगे। लेकिन ये सुनकर नामिकी कहता है कि मैं कुछ ही दिनों में इस कंट्री को छोड़कर जा रहा हूँ और क्योंकि मेरी एयरलाइन कंपनी में जॉब लग गई है। और ये सुनकर यूई अंदर से हिल जाती है। वो समझ जाती है कि नामिकी उससे दूर जा रहा है। अब यहाँ वो अपने दिल की बात उससे कह डालती है। वो बोलती है कि नामिकी मैं तुम्हें चाहती हूँ, बहुत ज़्यादा चाहती हूँ, I am sorry, तुम अपना ख्याल रखना। ये बोलते ही उसकी आंखों में आंसू आ जाता है और एक पल के लिए नामिकी सोचता है कि वो दौड़ कर आए और उसे गले से लगा ले, लेकिन वो उसे मिलने नहीं जाता क्योंकि उसे गिल्ट है कि वो अपनी सुनेमी का दिल तोड़कर अब यूई के पास नहीं जाएगा, इसलिए वो उसे छोड़कर वहां से चला जाता है। इधर यूई रोते हुए उसका फेवरेट नापोलिता खाती है और दोनों फिर से एक बार अलग हो जाते हैं। नामिकी अब जाने की तैयारी कर रहा है इस देश को छोड़कर। जाने से पहले तुजुरु उसे मिलने आता है और नामिकी उसे अपना फेवरेट टेप रिकॉर्डर देता है। तुजुरु उस टेप रिकॉर्डर को लेकर घर आता है और अपनी मॉम को बताता है कि मिस्टर नामिकी ने अपनी गर्लफ्रेंड को छोड़ दिया है, वो इस देश को छोड़कर हमेशा के लिए जा रहे हैं। तुजुरु उस रिकॉर्डर को सुनने लगता है और अपनी माँ को भी सुनाता है। अब दोस्तों यूई जैसे ही उस रिकॉर्डर को सुनती है उसमें उसी का फेवरेट सॉन्ग चल रहा होता है जिसका नाम था फर्स्ट लव। और उसे सुनते ही यूई को सब कुछ याद आ जाता है, हर एक लम्हा जो उसने नामिकी के साथ बिताए थे। पहली बार जब उसने उसे देखा था, उसका पहला किस, उसकी सारी यादें वापस आ जाती है। उसे एहसास हो जाता है कि नामिकी ही उसका पहला प्यार है जिसे वो हमेशा से चाहती है और आज वो प्यार उससे दूर जा रहा है। और ये सच जानती ही उसकी आंखों से आंसू गिरने लगती हैं। ये एक बहुत ही इमोशनल सीन होता है, इसलिए मैंने कहा था कि ये एपिसोड बहुत ही खास है।
वेल, इसके आगे क्या होगा, क्या नामिकी अब उससे दूर जा चुका है, क्या नामिकी उसे वापस मिल पाएगी, इसी सस्पेंस के साथ ये कहानी यही खत्म हो जाती है। आज से ही एपिसोड नाइन की शुरुआत होती है। तो हम पास्ट की यूई को देखते हैं जिसका स्कूल खत्म हो चुका और नए स्कूल में एडमिशन के लिए वो मॉक टेस्ट देने जा रही है। शहर से काफ़ी दूर। अब वो मेट्रो में बैठती है कि तभी उसके सामने एक लड़का दिखता है और ये था नामिकी। वो जैसे ही उसे देखती है नामिकी सर नीचे कर लेता है और ये देखकर यूई मुस्कुराने लगती है। अब वो जैसे ही ट्रेन से उतरती है तभी पीछे नामिकी को गार्ड पकड़ लेते हैं क्योंकि उसके पास टिकट नहीं था। अब यूई उसे देखती है लेकिन फिर भी इग्नोर करके आगे बढ़ जाती है, जिसके बाद उसका मॉक टेस्ट हो जाता है और कुछ दिनों बाद पता चलता है कि उसने वो टेस्ट पास कर लिया है और तभी उसे अपनी बुक में एक ट्रेन की टिकट मिलती है। ये टिकट दोस्तों किसी और के नहीं बल्कि नामिकी की थी, मतलब कि नामिकी ने टिकट लिया था लेकिन उसका टिकट यहाँ कैसे पहुंचा ये आपको आगे पता चलेगा। अब कहानी आगे बढ़ती है जहाँ प्रेजेंट की यूई सालों बाद अपने गांव वापस आई है। वो सीधा एक जगह जाती है जहाँ सालों पहले उसने और नामिकी ने एक टाइम कैप्सूल डाला था जिसमें उन दोनों की बहुत सारी यादें थी। उसमें एक सिगरेट का पैकेट भी होता है जो नामिकी पीता था। उसी पैकेट में उसे एक लेटर मिलता है जिसे वो पढ़ने के लिए बैठ जाती है। और इसी के साथ कहानी प्रेजेंट में आती है जहां तुजुरू ने फैसला किया है कि वो अपने पैशन को फॉलो करेगा और यूटा को नहीं छोड़ेगा। वो अपनी ज़िंदगी का सबसे बेस्ट म्यूजिक बनाने की कोशिश में लग जाता है। इधर यूटा यूई के ऑफिस में आती है जहां उन दोनों की बहुत ही अच्छी दोस्ती हो जाती है। यहाँ से वो रेस्टोरेंट भी जाते हैं और साथ में डांस भी करते हैं। यहाँ बातों बातों में पता चलता है कि यूटा कल देश से बाहर जा रही है। उसने जो ऑडिशन दिया था उसमें उसका सिलेक्शन हो चुका है। इधर जब तुजुरू सो कर उठता है तो उसका गाना पूरी तरह से तैयार हो चुका था। तभी उसकी मॉम का मैसेज आता है कि यूटा आज तुमसे दूर जाने वाली है, जल्दी से बाहर आओ। वो पूरी रफ्तार से एयरपोर्ट तक उसे पहुंचाने में लग जाती हैं और रास्ते में वो अपने दोस्त की भी मदद लेती हैं। अब रास्ते में वो तुजुरू से कहती हैं कि लगता है कि आर्ट्स में इंटरेस्ट तुम्हें अपने ग्रैंडपा से मिला है। उन्हें भी आर्ट में बहुत ही इंटरेस्ट था। वो तुम्हारी दादी को इम्प्रेस करने के लिए शायरी सुनाते थे और वो हमेशा से पोएट बनना चाहते थे, लेकिन आज वो एक सीईओ हैं। और मैं भी तुमसे यही कहना चाहती हूँ कि पेरेंट्स की उम्मीदें पूरी करने की ज़रूरत नहीं है। तुम वो करो जो तुम करना चाहते हो, चाहे वो गलती या नाकामी ही क्यों ना हो। वो अपने बेटे को पूरी तरह से सपोर्ट कर रही थी। वेल फाइनली वो लोग एयरपोर्ट तक पहुंच जाते हैं जहां यूटा बस जाने ही वाली थी कि तुजुरू उसे आवाज़ लगाता और वो सुन लेती है। यहाँ वो उसे अपने प्यार का इजहार करता और उसे अपना बनाया हुआ गाना भी सुनाता है, जिसे सुनकर यूटा बहुत ही खुश होती है और उसे किस करती है, मतलब वो भी उसे पसंद करती है। तो यूटा कहती है कि क्या मेरे लौटने तक तुम मेरा इंतजार करोगे? तुजुरू भी हाँ में जवाब देता है। ऑफ कोर्स वो उससे प्यार जो करता है। अब वापस आकर वो सारी बातें अपनी मॉम को बताता है। वो जानकर बहुत ही खुश होती हैं कि उसका प्यार उसे मिल गया है। अब कहानी आगे बढ़ती है और हम देखते हैं कि यूई हर रोज़ नामिकी को मिस करती है और उसे मैसेज भी लिखती है, नामिकी तुम कहाँ चले गए हो, तुम्हें हर रोज़ मैं याद करती हूँ। लेकिन वो उस मैसेज को भेजती नहीं बल्कि ड्राफ्ट में डाल देती है।
अब नेक्स्ट सीन में हम यूई को ऑफिस में देखते हैं, उसे आज तक कभी छुट्टी नहीं ली, लेकिन आज अपनी सारी पेड लीव्स वो लेना चाहती है, पूरे चालीस दिन की। अब उसके बॉस कहते हैं कि ये तो बहुत ही ज़्यादा दिन की छुट्टियाँ हैं, इसके लिए तुम्हें जुर्माना देना होगा। लेकिन तभी यहाँ उसकी मदद करता है उसका कलीग, उसका दोस्त। वो सभी स्टाफ के लोगों को लेकर आता है और बॉस को लॉ समझाने लगता है कि कोई भी ऑफिस का आदमी अपनी सारी पेड लीव्स ले सकता है और आप उस पर कोई फाइन नहीं लगा सकते। और यहाँ उसके बॉस को उनकी बात माननी पड़ती है। तो गाइस, भले ही यूई ने अपने दोस्त का प्यार स्वीकार ना किया हो, लेकिन अभी भी उसका दोस्त उसे अपना फ्रेंड मानता और उसके साथ खड़ा है। कहानी आगे बढ़ती है और अब वो समय आ चुका है जिसने न जाने कितने लोगों की जान ले ली। जी हाँ दोस्तों, ये है दौर कोविड का, जहाँ पर हर कोई डरा हुआ है, चाहे वो अमीर हो या फिर गरीब हो। कोई भी घर से बाहर नहीं निकल रहा है, इसलिए टैक्सी बिजनेस पूरी तरह से लॉस में जा रहा है और हर देश की सीमाएं बंद कर दी गई है। यूई अपने बेटे से भी मिल नहीं सकती, लेकिन वो उसे दूर खड़े होकर बात ज़रूर कर सकती है। इसी तरह से पूरे तीन साल बीत जाते हैं और ये बुरा वक्त भी गुजर जाता है। यहाँ तीन सालों में तुजूरू ने जो सॉन्ग बनाया था वो यूट्यूब पर बहुत ही पॉपुलर हो चुका है, इसलिए वो एक स्टार बन चुका है। उसके डैड के पास भी नर्सेज आती हैं और उन्हें तुजूरू का ऑटोग्राफ मांगती है। यहाँ उसके डैड को भी एहसास होता है कि अगर तुजुरू डॉक्टर बनता तो शायद इतना सक्सेसफुल नहीं होता जितना कि आज है। वेल, आज फाइनली यूटा भी वापस आ रही है दूसरे देश से। तुजुरू ने आज तक उसका इंतजार किया। अब वो दोनों मिलकर बहुत ही खुश होते हैं और यहाँ यूटा उसे एक फ़ोटो दिखाती है जिसमें उसे कोने में नामिकी दिखता है और यहाँ इन दोनों को पता चल जाता है कि नामिकी किस देश में है। ये जानते ही यूई के पासपोर्ट पर पहला वीज़ा लगता है। वो प्लेन में सवार है और वहीं सिगरेट का पैकेट खोलती है जिसमें नामिकी ने लेटर रखा था और यहाँ हम जानते हैं कि उस लेटर में आखिर में क्या लिखा था। नामिकी कहता है कि आज मैं तुम्हें वो दिन बताने जा रहा हूँ जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था, लेकिन मिलने से पहले मैं बहुत ही बेकार किस्म का लड़का था। मैं हर किसी से लड़ाई करता रहता था। हम देखते हैं कि नामिकी अपने क्लासमेट को मार रहा है, लेकिन इसके पीछे भी एक वजह होती है। उन बच्चों ने नामिकी की बहन का मजाक उड़ाया था कि वो सुन नहीं सकती है और फिर नामिकी सबको पीटता है। लेकिन उसी रात उसके माँ बाप और उसकी बहन उससे रिक्वेस्ट करते हैं कि कम से कम वो स्कूल तो कंप्लीट कर ले और तब वो भी मॉक टेस्ट देने जाता है, उसी ट्रेन में बैठता है जहां यूई बैठी है। और दोस्तों ये वही सीन होता है जो हमने कहानी की शुरुआत में देखा था। वो जैसे ही यूई को देखता है उसकी आंखों में ही खो जाता है और यहाँ उसे पहला प्यार हो जाता है। तभी वो देखता है कि यूई की आंख लग गई और वो सो गई है। इसी के साथ जो किताब वो पढ़ रही है वो बंद होने वाली है। तो नामिकी फटाफट कुछ ढूंढने लगता है जिससे वो यूई की बुक का बुक मार्क बना सके और तभी उसे अपना टिकट याद आता है। वो उसी किताब में अपना टिकट रख देता है और आप समझ गए होंगे कि यूई के पास नामिकी का टिकट कैसे आया। अब वो दोनों मॉक टेस्ट देना चालू करते हैं और यहाँ नामिकी यूई का आंसर शीट देख लेता है। उसे पता चलता है कि यूई की पहली चॉइस सपोरो का एक स्कूल है, वो वहाँ पे एडमिशन लेना चाहती है, वहाँ पढ़ना चाहती है। तो ये देखकर नामिकी समझ जाता है कि उसे भी अब उसी स्कूल में एडमिशन लेना होगा, लेकिन उस स्कूल में इतनी आसानी से एडमिशन नहीं होता, उसमें बहुत मेहनत से पढ़ाई करनी होगी और टेस्ट देना होगा। और यहाँ वो पढ़ाई करना चालू कर देता है। वो इतना पढ़ाई करता है कि उसके घर वाले सोचते हैं कि नामिकी कहीं पागल तो नहीं हो गया।
अब एक दिन बॉन्जो भी उसे पूछता है कि जिसके लिए तू इतनी मेहनत कर रहा है, अगर वो लड़की किसी और गर्ल्स स्कूल में चली गई फिर तू क्या करेगा? तो नामिकी कहता है कि नहीं, सब कुछ ठीक होगा, मैं जानता हूँ, हम फिर से मिलेंगे। और अब फाइनली इतने दिनों बाद स्कूल का रिजल्ट आ जाता है और यहाँ उसका एडमिशन हो चुका था। उसने टेस्ट पास कर लिया था और ये एक चमत्कार से कम नहीं था। वो पहले दिन स्कूल में एंटर करता और भागते हुए यूई को ढूंढने लगता है और तभी उसकी नज़र पड़ती है एक बहुत ही खूबसूरत लड़की पर जो थी यूई। वो दोनों पास से गुजरते हैं और नामिकी कहता है कि तुम ही मेरा खजाना हो और यही है मेरे पहले प्यार की कहानी जिसे मैं पाना चाहता हूँ। जब ये पूरी कहानी यूई पढ़ती है तो वो रोने लगती है, उसकी आंखों से आंसू गिरने लगते हैं। अगले सीन में हम नामिकी को देखते हैं जो एक प्राइवेट एयरलाइन के लिए जॉब करता है। वो सभी कस्टमर के लगेज को चेक कर रहा था और इधर यूई भी उसे बहुत करीब पहुंच चुकी है। उसे ढूंढते हुए वो एक आदमी से टकराती है और पूछती है कि आप मुझे बता सकते हैं कि होसा वीक कहाँ पड़ेगा। तो आदमी उसे रास्ता दिखाता है और उसी तरफ वो बढ़ना चालू कर देती है। इधर नामिकी जाने की तैयारी कर रहा था, लेकिन तभी उसे दूर से एक आवाज़ आती है, नामिकी हरोमिची। और ये आवाज़ थी यूई की। वो उसे देखते ही उसकी तरफ भागता है और दोनों एक दूसरे से गले लग जाते हैं। यूई कहती है कि मुझे सब याद आ गया है, मैं जान गई हूँ कि तुम ही मेरा पहला प्यार हो। ये बोलते ही वो उसे किस करती है और वही बात कहती है कि जो उसने पहली बार किस करते टाइम कहा था कि सिगरेट की स्मेल आ रही है। तभी नामिकी भी उसे वही जवाब देता है कि फ्लेवर कहना ज़्यादा सही रहेगा। कहानी फिर से पास में जाती है जहां यूई के पास वही टिकट है जो उसने नामिकी ने दिया था। वो उस टिकट को लेकर उसी जगह जाती है जहां से उस टिकट से चढ़ा गया था, लेकिन वहां उसे नामिकी नहीं मिलता और तब वो उस बोर्ड पर नामिकी को थैंक यू लिखती है। कहानी फिर से प्रेजेंट में आती है जहां नामिकी प्लेन टेक ऑफ करने जा रहा है। उसके पीछे हम एक एयर होस्टेस को देखते हैं और ये कोई और नहीं बल्कि यूई थी। जी हाँ दोस्तों, आज इतने सालों बाद उसका सपना पूरा हो गया। वो हमेशा से बनना चाहती थी एयर होस्टेस, जो कि आज वो बन चुकी है। इसी के साथ ये खूबसूरत कहानी यहीं खत्म हो जाती है। तो इस कहानी में हमें चार लोगों की लव स्टोरी दिखाई गई है, नामिकी, यूई उसका दोस्त और नामिकी की गर्लफ्रेंड। नामिकी की गर्लफ्रेंड और यूई का दोस्त ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने प्यार को खो दिया। इसलिए कहते हैं कि उसी इंसान से प्यार करिए जिसे कि आप दिल से अपने करीब चाहते हो। तो अगली वेब सीरीज कौन सी देखना चाहते हैं नीचे comment करके हमें ज़रूर बताएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much watching, peace out.